हेलो बच्चों, मैं हूं आपका दोस्त, आपका बड़ा भाई वरदान आर्या, और मैं फिर से स्वागत करता हूं आप लोगों का आपकी Apni Kaksha चैनल पे। हम लोगों ने पहला चैप्टर बहुत ही मजेदार तरीके से, बहुत ही धुआंधार और शानदार तरीके से फिनिश कर लिया और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं chapter number two for the term two cbse twelfth exam, that is microbes in human welfare. और जैसे ही आप ये सुनते हो आपके दिमाग में एक घंटी बजने लगती है कि सर ये क्या बात कर रहे हो, आप पिछले चैप्टर में बोल रहे थे कि जो Microbes हैं ये पैथोजेनिक हैं और ये हमें बीमारियां देते हैं, डिजीज कॉज करते हैं, और आज आप बोल रहे हो कि ये ह्यूमन वेलफेयर में भी काम करते हैं। तो इसका जवाब है हाँ। और यहां से आपको समझ में आएगा कि Microbes को हम दो तरीके से यूज कर सकते हैं। एक तो वो है जो बीमारियां पैदा कर रहे हैं, उनको आपने रख दिया पैथोजेंस के कैटेगरी में। दूसरे वो Microbes जो हमारे हेल्थ के लिए, हमारे ह्यूमन रेस के लिए यूजफुल प्रोडक्ट बनाने में हमारी हेल्प करते हैं। और आपको बिलीव नहीं होगा कि इस ट्वेंटी सेंचुरी की जो सबसे बड़ी डिस्कवरी है वो इन Microbes के द्वारा ही हुई है। याद करिए पहले के समय को, आप यही सोच रहे हैं कि ये Microbes हमें बीमारियां दे रहे हैं। पुराने समय में लोगों के पास Antibiotics नहीं हुआ करती थी, और ये जो एंटीबायोटिक है जिसने इस पूरी दुनिया में हेल्थ को लेके लोगों को बहुत सारी चीजों को चेंज कर दिया, क्योंकि पहले छोटे-छोटे इंफेक्शन से लोगों की डेथ होती थी। और एक बार जब एंटीबायोटिक की डिस्कवरी हो गई, जब एक बार लोगों को Antibiotics के बारे में पता चल गया, तो लोगों ने अपने हेल्थ सेक्टर में एक बहुत ही ह्यूज इंप्रूवमेंट पाया। पता है आपको ये एंटीबायोटिक कहां से आया? यस, ये पहला एंटीबायोटिक एक Microbes के द्वारा आया जो था पेनिसिलियम नोटेटम, जो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने जिसकी डिस्कवरी की। और ये जब पता चला कि ये फंगस एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी का है, आप सोच नहीं सकते कि उसके पहले लोगों के हेल्थ को ये कैसे इफेक्ट करता था। उसके पहले हुआ इस दुनिया में एक बहुत बड़ा, एक बहुत बड़ा विध्वंसकारी एक लड़ाई, वर्ल्ड वार वन, जहां पे न जाने कितने सैनिक मार दिए गए। लेकिन वर्ल्ड वार टू के आते आते ये एंटीबायोटिक इस दुनिया में आ चुका था।
न जाने कितने सैनिकों के हेल्थ को, जिन्हें बम लग गई, जिन्हें गोलियां लग गई, उनके हाथ पैर गायब कट गए और वहां से इंफेक्शन की वजह से ऐसे सैनिकों की मौत हो जाया करती थी। लेकिन जब एक बार एंटीबायोटिक आ गया, आप ऐसे पार्ट पे जहां पे इंफेक्शन होने के चांसेस ज्यादा है वहां पे उसे यूज करना शुरू कर दिए और ऐसे सैनिकों ने रिकवरी कर ली। और इस वजह से 1945 के वर्ल्ड वार के बाद अलेक्जेंडर फ्लेमिंग और इनके साथ काम करने वाले फ्लोरे और चेन साहब को अमेरिकन सरकार ने नोबेल प्राइज से भी नवाजा। सिर्फ ये नहीं, सिर्फ यही नहीं है कि एंटीबायोटिक मिला, नहीं, आप ये इस चीज को छोड़ दीजिए, आप अपने घरों में यूज होने वाले बहुत सारे चीजों में एंटीबायोटिक्स के अलावा Microbes का यूज देखेंगे। जैसे, जैसे आप जब दही खाते हो, you didn't even realise कि ये दही कैसे बना है। यस बच्चे, इस दही को बनाने में भी Microbes यूज हुए हैं। यस, ये दही बैक्टीरिया से बना है। आप जब खुश होते हो या आप जब दुखी होते हो, आपका एक ही तरीका है, आपको चाहिए अल्कोहल, आपको बियर चाहिए, आपको विस्की चाहिए, आपको ब्रांडी चाहिए, आपको रम चाहिए। आपको खुशी को भी सेलिब्रेट करना है और गम को खत्म करना है, माध्यम एक है अल्कोहल। आपको पता है ये फर्मेंटेड बेवरेजेस होते हैं और इनका फर्मेंटेशन भी Microbes के द्वारा ही किया जाता है। यस, ईस्ट हम पढ़ेंगे, ब्रीवर्स ईस्ट, सैक्रोमाइसिस सेरिवेसी, जो फर्मेंटेशन करके हमें ये अल्कोहलिक प्रोडक्ट्स दे रहा है। आपने खाया होगा, बहुत पसंद होगा आपको डोसा, जलेबी, उत्पम, ब्रेड, ये सब बनाने के लिए आपको Microbes चाहिए, क्योंकि जब तक डोसा कुरकुरा नहीं होगा, स्पॉन्जी नहीं होगा ब्रेड, आपको मजा नहीं आता। आपको पता है इसे कुरकुरा कौन बनाता है, इसे स्पॉन्जी कौन बनाता है? यस, बैटर में यूज होने वाले ये Microbes ही इन्हें आपके लिए टेस्टी और स्वादिष्ट बनाते हैं। इनके अलावा आप ये सोचिए कि आप अपने क्रॉपलैंड में, अपने एग्रीकल्चर में जो यूज करते हैं, जो खेती में यूज करते हैं आप केमिकल फर्टिलाइजर, इनके वजह से आपका हेल्थ इफेक्ट होता है, क्योंकि आप डायरेक्ट केमिकल खा रहे हो, जिससे न्यूट्रिशनल वैल्यू तो खराब हो ही रही, आपके हेल्थ पे भी इन मिनरल्स का निगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। लेकिन आप सोचो कि अगर आप ये काम किसी Microbe से करने लगो तो।
ये Microbes ही आपके लिए बायो फर्टिलाइजर का काम करने लगे तो यस, ये पॉसिबल है। बहुत सारे एल्गीज, बहुत सारे फंगाई, बहुत सारे बैक्टीरियाज ऐसे हैं जो एक साथ एसोसिएट होके एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं और फिक्स करके सॉइल के अंदर लेके आते हैं। नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरियाज सुना है ना आप लोगों ने, साइनोबैक्टीरियाज। ये क्या कर रहे हैं? ये सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ा रहे हैं by the process of nitrogen fixation, और इसके वजह से आपकी जो डिपेंडेंसी है वो केमिकल फर्टिलाइजर्स पे घट रही है, जिससे आपके फूड की न्यूट्रिशनल क्वालिटी तो बढ़ ही रही है, आपके हेल्थ पे भी कोई निगेटिव इंपैक्ट नहीं आ रहा एक्स्ट्रा मिनरल्स का। इतना ही नहीं, आप ये भी सोचिए एक बार कि आपने देखा है आप डेली यूज करने वाली चीजें, डिटर्जेंट या आप जो सोप यूज करते हो, आपको ये पता चल जाए कि ये टाइड की सफेदी है या आया नया उजाला, ये भी Microbes की वजह से आता है। आपको सरप्राइजिंग लगेगा बट दिस इज फैक्ट कि जिद्दी से जिद्दी दाग को दूर भगाए, ये बिना Microbes के पॉसिबल नहीं है बच्चे। यानी Microbes हमारे डेली लाइफ रूटीन में बहुत ज्यादा हेल्प कर रहे हैं। आपने यह भी देखा है, रियलाइज किया है कि आबादी बढ़ती जा रही है, जनसंख्या बढ़ती जा रही है और जिस और हमारे सराउंडिंग में जो अर्बनाइजेशन है वो भी बढ़ता जा रहा है। बहुत सारी मिल फैक्ट्रीज लगते जा रहे हैं, जिसके वजह से बहुत सारा सीवेज इकट्ठा होता जा रहा है। और आप ये सीवेज अल्टीमेटली किसी वाटर बॉडीज में ही डालते हो, आप कभी रिवर में, कभी पॉन्ड में, अल्टीमेटली आप वाटर के अंदर डाल रहे हो। लेकिन आपने कभी ये रियलाइज करा कि वो वाटर या उस रिवर की रेंज कहां तक है? वो वाटर जिस भी पॉन्ड में है वो वहां से नीचे जाता है और उसी पानी को हम वापस अपने डिफरेंट सोर्सेज से लेके पी रहे हैं, जो हमारे लिए बहुत खतरनाक हो सकते हैं, हमें बीमारियां पैदा कर सकते हैं, डिफरेंट काइंड ऑफ इंफेक्शन पैदा कर सकते हैं। आपने ये रियलाइज किया कि Microbes इसमें भी हेल्प करते हैं कि इस पूरे, इस पूरे सीवेज को हम जो STP, sewage treatment plant के हेल्प से आप इनको ट्रीट करके, आप इनको ट्रीट करके Microbes के द्वारा आप इन्हें अपने लिए कम हार्मफुल बना सकते हो और आप इसे इजीली पानी में डाल सकते हो। और अब वो पानी जहां पे भी जा रहा है वो पहले से बहुत बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है, इन द सेंस ऑफ कि आपने ट्रीटमेंट करके इसके अंदर से जो बीमारी पैदा करने वाली चीजें थी, जो इंफेक्शन पैदा करने वाली चीजें थी, उनको पहले ही हटा दिया with the help of Microbes.
और अब आपको वो टेंशन नहीं कि इस नदी की रेंज पता नहीं कहां तक है, कहां पे लोग इसको पीने में यूज कर रहे होंगे इसके पानी को, कहां पे लोग इस पे कपड़े धो रहे हैं, कहां पे लोग नहा रहे हैं या कहां पे बर्तन धो रहे हैं। ऑल्दो हमें ये अवॉइड करना चाहिए, हमें हमेशा फ्रेश वाटर, जो वाटर कंटामिनेटेड ना हो, ऐसे पानी को ही पीना चाहिए। बट स्टिल Microbes ने एक बहुत बड़ी समस्या खत्म कर दी। मिल फैक्ट्रीज से निकलने वाले वेस्ट, हमारे घर से निकलने वाले वेस्ट अगर ट्रीट कर दिए जाते हैं तो ये लोगों के लिए कम हार्मफुल हो जाते हैं, और ये भी काम हम Microbes के द्वारा करते हैं। बायोफर्टिलाइजर के तरह आप फर्मेंटेड बेवरेजेस बनाने के लिए, अपने हाउस होल्ड में खाने पीने के बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनाने के लिए आपने इन Microbes को यूज किया है। इन Microbes ने आपको केमिकल, ऐसे बहुत सारे केमिकल दिए हैं जिनके हेल्प से आपकी जीविका, आपका जीवन इजी हो जाता है। आपकी लाइफ में इन Microbes का यूज सिर्फ बीमारियां पैदा करने में नहीं है, ये आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाते भी। आप सोचिए कि आपके हार्ट के लिए यूजफुल हो सकते हैं Microbes. यस, ये बहुत से ऐसे Microbes हैं, आप नाम पढ़ोगे जब ये चैप्टर देखोगे, स्ट्रेप्टोकोकस जहां से निकल रहा है स्ट्रेप्टोकाइनेज, वो स्ट्रेप्टोकाइनेज आपके हार्ट के अंदर ब्लॉक्स को हटा रहा है, क्लॉट बस्टर है, आपके हार्ट के अंदर ब्लॉक्स को हटा रहा है, और ब्लॉट हटेगा आपका हार्ट हेल्दी रहेगा। आप सोचिए ये Microbes आपके लिए ऐसे काम कर रहे हैं कि ये अगर कभी जरूरत पड़े और आपने ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन लिया है तो ये आपके इम्यून सिस्टम को रोकते हैं उस ट्रांसप्लांटेड ऑर्गन के अगेंस्ट काम करने से और आपके ट्रांसप्लांटेशन को सक्सेसफुल बनाने में। जस्ट इमेजिन that कि किसी पर्सन को जरूरत है, उसने किसी से लीवर लिया, ट्रांसप्लांट करवाया और आपकी बॉडी का इम्यून सिस्टम उसे मार भगाती है और उस पर्सन की डेथ हो जाती, लेकिन Microbes के द्वारा मिलने वाले प्रोडक्ट के यूज से आपने इसे भी बना दिया है पॉसिबल कि अब आपकी बॉडी उस ट्रांसप्लांट को एक्सेप्ट कर सकती है, because a Microbes आपको देते हैं इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स। ऐसा नहीं है बच्चों कि हमेशा Microbes के नाम से हमारे दिमाग में वो क्रीपी वायरस बैक्टीरियाज ही नजर आए कि वो बस हमें इमेजिन करते हैं कि वो आए और हमें डिजीज पैदा करे, हमें नुकसान पहुंचाए। Microbes बहुत से मायनों में, बहुत से वेज में हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल है, बहुत यूजफुल है और इस चैप्टर में हम यही डिस्कस करने वाले हैं। तो चलो बच्चों, बिना समय गवाए शुरू करते हैं Microbes in Human Welfare.
हेलो बच्चों, वेलकम अगेन टू आपकी Apni Kaksha. और हम लोग पहला चैप्टर बहुत ही सक्सेसफुली, बहुत ही अच्छे से कवर कर चुके हैं। आज हम टर्म टू का सेकेंड चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं बायोलॉजी का। मैं आपका दोस्त, आपका बड़ा भाई वरदान आर्या आपका स्वागत करता हूं और स्टार्ट करते हैं हम लोग सेकेंड चैप्टर बिना कोई टाइम गवाए। सेकेंड चैप्टर का नाम क्या है? Microbes in Human Welfare. और आप सोचोगे सर लास्ट चैप्टर में आपने पढ़ाया कि Microbes हमें पैथोजेनिक लगते हैं, Microbes हमें बीमारियां देते हैं, और अभी आप बोल रहे हैं Human Welfare. Yes guys, Microbes जो Microbes सबसे पहले एक बार और जिन बच्चों के पुराने क्लासेस छूटे हैं, जिन्होंने नहीं किया, उनके लिए Microbes होते क्या हैं? Microbes बहुत छोटे-छोटे माइक्रोस्कोपिक लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं जो हमारे सराउंडिंग में पाए जाते हैं, राइट। और उनको देखने के लिए आपको हमेशा ही माइक्रोस्कोप यूज करना पड़ता है, क्योंकि वो आपको नॉर्मली बेयर आई से या नेकेड आई से दिखाई नहीं देते हैं। आप उन्हीं को क्या बोलते हो? Microbes. और लास्ट चैप्टर में ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज में आपने देखा कि Microbes आपको बहुत सारी बीमारियां दे रहे थे, बहुत सारी डिजीज कॉज कर रहे थे। लेकिन इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि उन Microbes के हेल्प से आप कैसे अपनी लाइफ के लिए यूजफुल प्रोडक्ट्स ऑब्टेन कर सकते हो उन Microbes के द्वारा। तो आपके दिमाग में एक चीज तो क्लियर हो गई कि यानी Microbes दो वैरायटी के हो गए, एक वो Microbes जो बीमारी पैदा कर रहे थे, जो डिजीज पैदा कर रहे थे, और दूसरे वो Microbes जो आपके लिए हेल्पफुल होने वाले हैं। यस, यानी Microbes टोटल दो टाइप के हो गए, राइट। Microbes कितने टाइप के हो गए? दो टाइप के। एक वो जो आपको पैथोजेनिक लगते हैं, आपके लिए बीमारियां पैदा करते हैं, आप उन्हें बोलते हो बैड Microbes. और दूसरे Microbes वो जो आपकी हेल्प करते हैं और आपके लिए, ह्यूमन रेस के लिए यूजफुल प्रोडक्ट्स बनाने में यूज किए जाते हैं, उन्हें बोलते हैं हम गुड Microbes, राइट। तो इस चैप्टर में हमें गुड Microbes के बारे में पढ़ना है कि कैसे Microbes के हेल्प से हम अपने लाइफस्टाइल को बेटर कर सकते हैं और अपने रिसोर्सेज उनके हेल्प से प्रोड्यूस कर सकते हैं। और इस चैप्टर में हम Microbes का क्या-क्या यूज देखने वाले हैं। सबसे पहले तो यही पार्ट, और आपके एनसीईआरटी में ये छह आर्टिकल दिए हुए हैं। These are the six articles जो आपके एनसीईआरटी में दिए हैं, जो जनरली हम Microbes के हेल्प से कर रहे हैं, राइट। पहला आप देखेंगे कि कैसे आप Microbes को Household Products में यूज कर सकते हो, अपने रोजमर्रा की जिंदगी में इस्तेमाल होने वाली चीजों को बनाने के लिए आप कैसे यूज करते हो Microbes को, वो हम पढ़ेंगे इस फर्स्ट आर्टिकल में।
सेकेंड आर्टिकल में देखेंगे कि Microbes बहुत सारे ऐसे भी हैं जिनके हेल्प से आप Industrial प्रोडक्ट्स बनाते हो और पूरी इंडस्ट्रीज रन कर रही हैं इन Microbes के हेल्प से, और बहुत सारे प्रोडक्ट जो हमारे बहुत यूजफुल हैं ऐसे प्रोडक्ट को भी हम बना रहे हैं। लास्ट सॉरी, यहाँ पे तीसरा थर्ड आर्टिकल देखेंगे कि यहाँ पे Microbes के हेल्प से हम सीवेज वाटर को ट्रीट कर सकते हैं। You know guys कि आजकल जो अर्बनाइजेशन होता जा रहा है, जो इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ता जा रहा है, इसके वजह से बहुत सारा सीवेज वाटर निकल रहा है। हमारे डेली लाइफ एक्टिविटी से भी बहुत सारा सीवेज वाटर निकल रहा है और इसको भी हम Microbes के हेल्प से ट्रीट करके उसे अपने लिए कम हार्मफुल बना सकते हैं। और वो कैसे करते हैं वो सीखेंगे आप थर्ड आर्टिकल में। फोर्थ आर्टिकल में आप पढ़ेंगे कि Microbes को आप बायो कंट्रोल एजेंट की तरह भी यूज कर सकते हैं। यस, आप अपने एग्रीकल्चर लैंड में बहुत सारे Microbes के हेल्प से विदाउट फर्टिलाइजर बहुत सारे पेस्ट और बहुत सारे डिजीजेस से अपने प्लांट्स को, अपने क्रॉप को बचा सकते हो। Last fifth, Microbes as Biofertilizer. And आप यहां पे देखेंगे कि Microbes का यूज हम फर्टिलाइजर के तरह भी कर सकते हैं। जनरली हम लोग क्या कर रहे हैं, अभी हम लोग जनरली जब काम करते हैं, खेती करते हैं, तो वहां पे हम यूज करते हैं केमिकल फर्टिलाइजर जो हमारी बॉडी के लिए बहुत हार्मफुल होते हैं। Microbes के हेल्प से अगर आप एग्रीकल्चर में Microbes को एज ए फर्टिलाइजर यूज कर रहे हैं तो आपकी केमिकल फर्टिलाइजर पे डिपेंडेंसी कम होती है, साथ ही साथ उस फूड प्रोडक्ट की न्यूट्रिशनल वैल्यू भी बनी रहती है। ये भी सीखेंगे यहां पे। एंड द लास्ट, Microbes का यूज करना बायोगैस प्रोडक्शन के लिए। यस, बायोगैस बना सकते हैं Microbes से और उसको आप अपने घर में बिजली जलाने के लिए या खाना बनाने के लिए, कुकिंग के लिए उस गैस को यूज कर सकते हैं। तो इतने ये छह चीजें आपको इस चैप्टर में Microbes के हेल्प से होते हुए दिखने वाली हैं। हम लोग स्टार्ट करते हैं एक एक चीज को बहुत डिटेल में, NCERT line by line, word by word, जैसा आपने पिछले चैप्टर में देखा वैसे ही पूरे क्रिस्टल क्लियर तरीके से एनसीईआरटी क्लियर करते हुए इस पूरे चैप्टर को कवर करते हैं। बिना समय गंवाए शुरू करते हैं बेटा, Microbes in Human Welfare. आपकी एनसीईआरटी फर्स्ट फर्स्ट पहले क्या लिखती है, Microbes क्या है बता चुका हूं, बट फिर भी अब थोड़ा डिटेल कर लेते हैं। क्या है Microbes? Those living organisms, those living organisms in our surrounding.
in our surroundings which can't be seen, which can't be seen by naked eyes, जो आपको नेकेड आईज से दिखाई नहीं देते हैं, can't be seen by naked eyes, we need microscope to see them. आपको जब भी उन्हें देखना है आपको क्या यूज करना है? माइक्रोस्कोप यूज करना पड़ेगा। ऐसे लिविंग ऑर्गेनिज्म को क्या बोलते हैं? Known as microbes. आप ऐसे माइक्रोस्कोपिक लिविंग ऑर्गेनिज्म को क्या बोलते हैं? Microbes. लास्ट चैप्टर में बहुत अच्छे से बहुत सारे बैक्टीरिया, बहुत सारे वायरसेस से होने वाले डिजीजेस को डील किया, बहुत सारे फंगल डिजीजेस को डील किया। यानी अगर मैं Microbes को बोलूं तो Microbes को हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। These microbes can be categorized in two categories. The first one, good microbes, जो आप इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, good microbes, right. Last chapter में आपने क्या पढ़ा कि ये हमारे लिए पैथोजेनिक थे और ये हमें डिजीज कॉज करते थे, those were bad microbes, right. तो आपने क्लियर क्लियर समझ लिया कि Microbes की दो वैरायटीज पॉसिबल हैं। एक तो गुड Microbes जो हमें हमारी लाइफस्टाइल में हेल्प कर रहे हैं, हमारे लिए जरूरी प्रोडक्ट्स को फॉर्म करने में हेल्प कर रहे हैं, those are good microbes. और जो आपने लास्ट चैप्टर में कवर किया उन Microbes को जो डिजीज कॉज करते थे, बीमारियां पैदा करते थे, उन्हें आप बोलते हो बैड Microbes, राइट। आपकी एनसीईआरटी में ये चैप्टर स्टार्ट होते ही ऐसे बहुत सारे Microbes के डायग्राम्स बने हुए हैं, राइट, इनके पिक्चर्स बने हुए हैं और वहां पे आपको बहुत सारी लेबलिंग मिलेगी, राइट। पहली चीज ध्यान से सुन लो कि अभी आज तक आपके cbse एग्जाम में इन डायग्राम से कोई क्वेश्चन नहीं आया है और ये आने के चांसेस भी मुझे पर्सनली लगता है कि नहीं है, बट एनसीईआरटी में दिया हुआ है तो एक बार उस लेबलिंग को समझ ले, है ना, रटना नहीं है, आप सब चीज नहीं रट सकते, एक बार समझ लो क्योंकि आपने इससे रिलेटेड बेसिक कॉन्सेप्ट 11th क्लास में पढ़ लिया है, जहां पे आपको बैक्टीरिया के डिफरेंट डिफरेंट शेप के बारे में बताया गया था। आपने पढ़ा है ना कि बैक्टीरिया जनरली फोर बेसिक शेप्स में पाए जाते हैं। कितने? फोर बेसिक शेप्स में। मैं यहां पे बता देता हूं एक बार आपको, वो रिवाइज करवा देता हूं कि बैक्टीरिया के क्या-क्या फोर पॉसिबल बेसिक शेप्स होते हैं। याद है ना आपको बच्चों? कभी-कभी बैक्टीरिया पाए जाते हैं स्फेरिकल शेप में और आप इन्हें बोलते हैं कोकस बैक्टीरिया, राइट। कभी-कभी पाए जाते हैं रॉड शेप में, आप इन्हें बोलते हो बैसिलस बैक्टीरिया।
ये बैक्टीरिया कभी-कभी पाए जाते हैं कॉमा शेप में, और कॉमा शेप वाले को आप बोल देते हो vibrio bacteria. And the fourth one is bacteria पाए जाते हैं स्पाइरल शेप का, जिन्हें आप बोल देते हो स्पाइरिलम। तो बैक्टीरियाज के जनरली ये फोर शेप्स होते हैं, और इन फोर शेप्स को हम इन चार नामों को अगर याद रखते हैं तो हम देख के ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि जो डायग्राम दिया गया है वो कौन सा दिया गया है। अगर आपको ये याद है तो आपको ये बताना, ये लेबलिंग बहुत आसान हो जाती है। कैसे, मेरे साथ देखिए कैसे होता है ये। मैं बात कर रहा हूं इस बैक्टीरिया की जो आपको यहां पे दिख रहा है। एक बार मेरे साथ इसका शेप बनाते हैं ऐसा, राइट, ऐसा, या आप इसकी, इसके बारे में दूसरे का भी बना लें ऐसा। आपको ये प्रॉपरली रॉड शेप बैसिलस वाले बैक्टीरियाज दिख रहे होंगे कि अगर आपने इसकी आउटलाइन बनाई, ये आपको रॉड शेप दिख रहे हैं, मतलब ये कोई ना कोई बैसिलस बैक्टीरिया है। और आप अपनी एनसीईआरटी चेक करोगे, वहां पे भी आपको इसकी लेबलिंग में यही मिलेगा, रॉड शेप्ड बैक्टीरिया। आपकी एनसीईआरटी में ये डायग्राम दिया गया है। आपको थोड़ा क्लियर और, और अच्छी विजिबिलिटी के लिए मैंने एक एचडी डायग्राम भी इसका ले रखा है नेट से, ताकि आपको क्लियरली ये विजिबल हो जाए। ये, ये बैक्टीरियाज कैसे है, ये रॉड शेप। अब अगर आपको ये बेसिक शेप याद है तो आप अपने आप लेबलिंग करने की कोशिश करना। नेक्स्ट what, आपको क्या लग रहा है ये कैसा बैक्टीरिया हो सकता है? मैं फिर से इसकी आउटलाइन बना रहा हूं, मैं इसकी आउटलाइन बना रहा हूं। क्लियर दिख गया? हाँ sir, these are spherical bacteria. Yes और नो गाइस? ये कैसा हो गया? Spherical bacteria. What next? अगला, यहां पे भी आपको जो बैक्टीरिया दिखाया गया है आपकी एनसीईआरटी का ही डायग्राम है। यहां पे बैक्टीरिया का शेप फिर से वही है क्या जो हमने पहला पहला बनाया था, वही है क्या? और यस, आपने जैसे ही ये बनाया दिख गया कि अरे ये बैक्टीरिया भी कैसा है, ये भी रॉड शेप है। बट, बट बैक्टीरिया के साथ एक चीज और जुड़ी है कि बैक्टीरिया मोटाइल है या नहीं है। बैक्टीरिया दो टाइप के हो सकते हैं, राइट। कुछ बैक्टीरिया होते हैं मोटाइल जो अपना प्लेस चेंज कर सकते हैं, और कुछ बैक्टीरियाज हैं नॉन मोटाइल। जो बैक्टीरिया, जो बैक्टीरिया मोटाइल होता है उसमें मोटिलिटी के लिए एक स्पेसिफिक उसके साथ थ्रेड लाइक ऑर्गन पाया जाता है, that is called as flagella.
राइट, क्या बोलते हैं उसको? फ्लैजिला। और जहां पे नहीं है दिस इज नॉन फ्लैजिलेटेड या विदाउट फ्लैजिला। यस और नो? तो अगर आपको ये जो डायग्राम दिखाया गया है, इस डायग्राम में फ्लैजिला भी दिखाया जा रहा है, मतलब ये एक ऐसा रॉड शेप बैक्टीरिया का डायग्राम है जो कैसा है? मोटाइल। आपसे क्वेश्चन डायग्राम पे नहीं बना है, लेकिन इस डायग्राम से रिलेटेड स्टेटमेंट देके आपसे क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। मैं एक बहुत बढ़िया वैरायटी का क्वेश्चन आपको बताने जा रहा हूं। सपोज करिए आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिल जाता है, आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिल जाता है इस डायग्राम पे एक बेस फर्स्ट फर्स्ट, और आपसे पूछा जाता है कि जो दूध को दही में बदलने वाला जो बैक्टीरिया है या जो Microbes है उसका शेप क्या होगा, जो मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट करता है उसका शेप क्या होगा। तो अब आपको उसका नाम याद होगा, आपको उसका नाम याद होगा। कैसे, हम लोग आगे भी डिस्कस करेंगे, अभी हमें कर्ड के बारे में पढ़ना ही है। हम बोलेंगे उनका नाम है लैक्टोबैसिलस। क्या नाम है? लैक्टोबैसिलस। और ये बैसिलस देखते ही समझ जाना है आपको कि वो बैसिलस है, यानी रॉड शेप का ऐसा दिखेगा। ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं, आपसे पूछ सकता है, डायग्राम दे दे या पूछे कि एक डायग्राम में, एक सैंपल में हमने बैक्टीरिया का कल्चर बनाया और जब हमने उस कल्चर को चेक किया तो उसमें प्रेजेंट बैक्टीरियाज कॉमा शेप के थे, तो वो कौन सा हो सकता है? तो आपको ऑप्शन मिले लैक्टोबैसिलस, क्या पॉसिबिलिटी है लैक्टोबैसिलस? नो। बैसिलस मतलब क्या हो गया? Rod shape. आपको ऑप्शन में मिला स्ट्रेप्टोकोकस, कोकस नाम दिखते ही समझ जाएगा नो, वो तो स्फेरिकल शेप के होंगे। आपको मिला स्पाइरिलम, स्पाइरिलम से समझ गए नहीं, वो तो स्पाइरल शेप का होगा। लेकिन नाम में अगर आपको विब्रियो मिल गया, विब्रियो मिल गया तो आप समझ गए कि हाँ कॉमा शेप है, मतलब विब्रियो, विब्रियो कॉलेरी जो कॉलेरा कॉज करता है वो कैसा है? Comma shape. तो आपसे क्वेश्चन इन शेप के ऊपर इस तरीके से पूछे जा सकते हैं। I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया कि किस तरीके से इस डायग्राम को यूज करके सवाल बनाया जा सकता है, राइट। अब जो डायग्राम्स हैं ये फटाफट फटाफट कवर करने वाली चीजें हैं, इसमें हम लोग ज्यादा टाइम नहीं देंगे। फ्लैजिला के बारे में मैंने सिखा दिया कि अगर कोई बैक्टीरिया मोटाइल है वो स्फेरिकल भी हो सकता है, वो बैसिलस भी हो सकता है, वो स्पाइरिलम भी हो सकता है, वो कॉमा शेप विब्रियो भी हो सकता है। तो अगर वो मोटाइल है तो उसके ऊपर पाए जाएंगे क्या? आपको उसके ऊपर पाए जाएंगे फ्लैजिला। यस, मोटाइल बैक्टीरिया में फ्लैजिला प्रेजेंट होता है। तो एक फ्लैजिलेटेड बैसिलस बैक्टीरिया का डायग्राम भी आपके एनसीईआरटी में गिवन है, ये वाला, राइट। व्हाट नेक्स्ट, ये है डायग्राम एक बैक्टीरियोफेज का, और इस पे मैं बच्चों का स्पेशल फोकस चाहता हूं।
बहुत से बच्चों को इसके नाम से ऐसा लगता है कि नाम में लिखा है बैक्टीरियोफेज तो ये क्या है, एक बैक्टीरिया है, लेकिन ऐसा नहीं है। Bacteriophage is not a bacteria. फिर क्या है ये, इसको समझने के लिए आप इसको दो पार्ट में तोड़ के देखो जरा। क्या लिख रहे हैं, बैक्टीरिया प्लस फेज, मतलब ये एक ऐसा Microbes है जो बैक्टीरिया के ऊपर फैगोसिटिक एक्टिविटी करता है, जो बैक्टीरिया को खाता है, बैक्टीरिया को इंफेक्ट करता है। Bacteriophage actually is a virus. इसका पूरा नाम बैक्टीरियोफेज वायरस होता है बच्चों, वायरस। ये बैक्टीरियोफेज ऐसा वायरस है जो किसके ऊपर फीड करता है, बैक्टीरिया के ऊपर, राइट। तो ये नाम से आप कभी कंफ्यूज मत होना, ये वायरस है, not an bacteria. ये एक बैक्टीरिया नहीं है, ये क्या है, ये एक वायरस है। और दूसरी चीज, इसमें एक सवाल अब मैंने पहले क्लियर कर दिया कि आपके टर्म टू में अभी तक नहीं आया है, लेकिन इसके डायग्राम पे एक क्वेश्चन NEET में जरूर आ चुका है। बहुत छोटा सा सवाल है, मैं चाहता हूं बस एक बार वो सवाल देख लो आप लोग, है ना। आपके board exam में नहीं आया, इसका डायग्राम बना के या इसका नाम देके पूछा गया कि आप ये बताइए इसके अंदर टेल कितने हैं और टेल फाइबर्स कितने हैं, है ना। Number of tail and number of tail fibres, ये आपसे पूछा जाता है बैक्टीरियोफेज में। तो बैक्टीरियोफेज के जो पूरे बॉडी पार्ट को आप देखते हैं, इसके अंदर तीन पार्ट दिखता है। एक तो हो गया आपका इसका हेड, एक क्या हो गया इसका हेड हो जाता है, हेड पोर्शन जो ऊपर दिख रहा है, जो प्रोटीन का बना है। नेक्स्ट वन is collar, इसका ये बीच वाला हिस्सा, this is known as collar. And the last one, ये, ये, ये जो मैं पूरा लंबा सा दिखा रहा हूं, ये पूरा का पूरा बोला जाता है टेल। ये क्या है, टेल है। इस टेल से आपको दिखेगा कि इसके अंदर निकले हुए हैं क्या, टेल फाइबर्स। इन्हीं को आपकी एनसीईआरटी ने क्या लिख रखा है, प्रॉन्ग्स लिख रखा है, प्रॉन्ग्स या टेल फाइबर। प्रॉन्ग्स या टेल फाइबर का नंबर कितना, छह। टेल का नंबर कितना, वन। ये देखो, because ये है लेबलिंग में टेल और प्रॉन्ग्स को ही हम लोग बोलते हैं टेल फाइबर। तो आपको क्लियर हो गया कि नंबर ऑफ टेल और नंबर ऑफ टेल फाइबर कितना होगा। और number of tail always one और number of tail fibre always six, right. Move to the next slide. This is a diagram of adenovirus. ये एडिनोवायरस का एक पिक्चर दिया हुआ है, ये एडिनोवायरस है आपके सामने, है ना। ये आपके एनसीईआरटी वाला डायग्राम है, ये जो मैंने नेट से लिया है वो वाला डायग्राम है, ताकि आपको विजिबिलिटी दिख जाए। एडिनोवायरस बोलते हैं इनको, राइट।
इसके बाद कॉम्पैक्ट रॉड शेप बैक्टीरिया, वो बोलते हैं कि जो Microbes होते हैं ये आपको ऐसे तो बेयर आई से दिखाई नहीं देते, लेकिन अगर ये कहीं पे कल्चर के फॉर्म में हो या लैब के अंदर आप इनको कॉम्पैक्ट कर दे, ज्यादा सा इकट्ठा कर दे, तो इनकी विजिबिलिटी दिखने लगती है। और अभी वो आपको वही दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि हमने एक सैंपल को जब माइक्रोस्कोप से देखते हैं जहां पे बहुत सारे रॉड शेप बैक्टीरियाज हैं, तो आपको कैसे दिखाई देते हैं? ऐसे दिखाई देते हैं। देखिए compact rod shape bacteria structure, ये एक एक ब्लैक लाइन जो आपको दिख रही है, ये एक एक ब्लैक लाइन एक एक बैक्टीरियाज है एक्चुअली। ये क्या है? एक एक बैक्टीरियाज है जो उस कल्चर में, उस सैंपल में पाए जाते हैं। और आपको अगर इन्हें प्रॉपरली देखना है तो आपको इनको लैब के अंदर कल्चर बनाना पड़ेगा, जहां पे आप इनको न्यूट्रिशनल मीडियम में जब रखते हो तो ये डिवाइड होके, ये फीड करके, रिप्रोड्यूस करके अपना नंबर बढ़ाने लगते हैं। और जब इनकी कॉलोनी बन जाती है, एक बैक्टीरिया हमें विजिबल नहीं हो रहा था, दो चार दस बैक्टीरिया विजिबल नहीं हो रहे थे, लेकिन जब इनकी कॉलोनी बन जाती है, जो दो चार हजार, दो चार लाख हो जाते हैं, तब ये थोड़े से विजिबल होने लगते हैं। तो इनका जो पेट्री डिश में कल्चर बनाया गया है लैब के अंदर, उसका डायग्राम दिया गया है, जहां पे आप देख सकते हो कि बैक्टीरिया का क्लस्टर यहां पे ऐसा, ये क्या है, बैक्टीरिया की कॉलोनी है, कल्चर है, ये एक पूरा कल्चर दिखाया गया है जहां पे बैक्टीरियाज डिवाइड करके ज्यादा हैं। ये आपको विजिबिलिटी दिखने लगती है लैब के अंदर जब आप माइक्रोस्कोप से कॉलोनी बना के देखते हो तब भी, और नॉर्मली भी आप पेट्री डिश देखोगे तो जब इसमें बहुत सारे बैक्टीरियाज होते हैं पेट्री डिश में, तो वो आपको थोड़े विजिबल होने लगते हैं। तो आपके एनसीईआरटी में दो डायग्राम दे रखा है पेट्री डिश का, एक के अंदर कल्चर किया गया है बैक्टीरिया का और दूसरे के अंदर कल्चर किया गया है फंगस का, वो भी देख लो साथ ही साथ। यहां पे ये जो ग्रीन जोन दिखाई दे रहा है ये एक्चुअली में फंगल कॉलोनी है, दिस इज फंगल कॉलोनी, जहां पे बहुत सारे फंगस का कल्चर एक साथ है, एक साथ रखे हैं, इसलिए हमें क्या हो रहा है, ये विजिबल हो रहे हैं, राइट। और हमें इस चैप्टर के अंदर मेनली क्या पढ़ना था, ये तो डायग्राम डायग्राम फर्स्ट पेज का एक्सप्लेनेशन हो गया। आपको मेनली इस चैप्टर में डील करना है कि कैसे ये Microbes जो हमारे लिए गुड बैक्टीरियाज हैं वो कौन-कौन से हैं और कौन से और किस सेक्टर में वो यूज हो रहे हैं। जिसमें सबसे पहला मैंने आपको पहले ही एक्सप्लेन कर दिया था, the first one microbes in household product, yes और नो। हमें सबसे पहले क्या देखना है कि हमारे हाउस होल्ड प्रोडक्ट में क्या-क्या यूज होते हैं, कौन-कौन से Microbes. तो सबसे पहले तो हम ये जानें कि क्या सच में हमारी डेली लाइफ में ऐसे प्रोडक्ट यूज करते हैं हम लोग जो Microbes के द्वारा बनाए गए हैं। तो आंसर इज बिग एस।
हाँ बिल्कुल, बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट है। आप देखो एक बार, आप ब्रेड खाते हो, आप दही खाते हो, आप चीज खाते हो, आप पनीर खाते हो, आप अचार खाते हो, आप सिरका यूज कर रहे हो, विनेगर यूज कर रहे हो, आप अल्कोहल का, अल्कोहल को लेते हो, ये सारे के सारे प्रोडक्ट कैसे बने? ये सारे के सारे प्रोडक्ट Microbes से बने। यस, Microbes का हमारे लाइफ में बहुत बड़ा रोल है, जिसमें कुछ चीजों को आपके एनसीईआरटी ने मेंशन किया है, हम लोग भी फटाफट उनको समझ लेते हैं। और सबसे पहला प्रोडक्ट एनसीईआरटी देती है कर्ड के बारे में, दही के बारे में, है ना। बहुत जनरल सी बात है, सब लोग जानते हैं, बहुत से लोगों को पसंद है। लेकिन एक बात सोचो कि अगर दही नहीं होता, Microbes नहीं होते तो दही नहीं होता, यस और नो? और दही नहीं होता तो दही बड़े कहां से खाते? अरे दही नहीं होता तो दही भल्ले कहां से खाते? यस और नो? जैसे दही का एक फायदा है, वो भी ये Microbes हमारे लिए कैसे फायदेमंद हो रहे हैं वो भी सीखेंगे। तो जब भी बात होती है कर्डिंग की, मिल्क से कर्ड बनाने की, तो आपको एक चीज याद रखना है हमेशा कि जो कर्ड है, जो दही है, वो कैसे बनता है? दूध से। दूध को एक सर्टेन टेम्परेचर पे रख के उसके अंदर आप यूज कर देते हो, जारन बोलते हो, जामन बोलते हो, सबका अपना अपना भाषा है। यहां पे हम लोग इसको बोलते हैं इनोक्यूलम। क्या यूज करते हो आप? इनोक्यूलम। मतलब क्या हुआ, आपने एक बर्तन में, आपने क्या किया, एक बर्तन में, किसी भी कंटेनर में घर के अंदर मिल्क लिया, राइट। और इस मिल्क के अंदर आपने मम्मी को देखा होगा, वो थोड़ा सा दही का कुछ हिस्सा इसके अंदर डाल देती है, जिसे जारन, जामन, इनोकुलम बोलते हैं। आप लोगों ने देखा होगा, इसको इसके अंदर डाला। आपको पता है इस इनोक्यूलम में होते क्या हैं? ये इनोक्यूलम कुछ नहीं है, इस इनोकुलम में होते हैं बहुत सारे बैक्टीरिया। क्या होते हैं? बहुत सारे बैक्टीरियाज, जो जनरली ऐसे बैक्टीरियाज हैं जिन्हें आप बोलते हो लैब बैक्टीरियाज। मतलब ये बैक्टीरियाज लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस करते हैं। आपने ये भी देखा होगा ना, दही का टेस्ट खट्टा होता है। दही का टेस्ट क्या हो जाता है, अगर वो थोड़े दिन की पुरानी हो जाए तो क्या हो जाता है, खट्टा। क्यों? क्योंकि उसके अंदर एसिड है। ये कैसे बना? जो मिल्क प्रोटीन होती है, दूध के अंदर जो प्रोटीन होती है, उस प्रोटीन को पार्शियली ये क्या कर देते हैं, डाइजेस्ट, ये अपने न्यूट्रिशन में यूज कर लेते हैं। और उस प्रोटीन का पार्शियल डाइजेशन कर देने की वजह से ये जो मिल्क है ये कन्वर्ट हो जाता है कर्ड में, राइट। आपसे पूछा जाए मेन लैब बैक्टीरिया जो दही बनाने में यूज किया जाता है वो कौन है, जनरली आपसे यही पूछा जाता है कि मेन बैक्टीरिया कौन है। The main bacteria is lactobacillus. ये नाम आपको याद रखना, lactobacillus is the main bacteria responsible for the formation of Curd from the milk, right. और इसमें क्या होता है, मैंने बोला पार्शियली डाइजेस्ट। आपने सुना होगा बहुत से लोग बोलते हैं यार दूध हमें डाइजेस्ट ही नहीं होता, दूध हमारे बॉडी के लिए अच्छा नहीं, हम जब भी दूध पीते हैं इधर लूज मोशंस हो जाते हैं या हम वॉमिट कर देते हैं। क्यों? क्योंकि उनके बॉडी के अंदर ऐसे एंजाइम्स नहीं सिक्रीट हो रहे हैं जो मिल्क को प्रॉपरली डाइजेस्ट कर पाए। ऐसे मिल्क डाइजेस्टिंग एंजाइम या हार्मोन्स का सिक्रीशन नहीं हो रहा जो मिल्क के डाइजेशन में हेल्प करे। तो ऐसे लोग दही, दूध नहीं खा पाते, लेकिन दही खा लेते हैं। क्यों? क्योंकि दही पहले से ही इस बैक्टीरिया ने क्या कर दिया है, पार्शियली डाइजेस्ट कर दिया है। क्या कर दिया है? इसको पार्शियली डाइजेस्ट कर दिया है, इसीलिए ये थोड़ा सा क्लॉट लाइक बन जाता है, थोड़ा थक्के जैसा दही है ना, ऐसा बन जाता है। और इसके हेल्प से दो चीजें होती है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। जब भी आप दूध से दही बनाते हो, दही के अंदर विटामिन बी ट्वेल्व, ये विटामिन बी ट्वेल्व का प्रोडक्शन होता है। विटामिन बी ट्वेल्व भी आपको मिलती है जो आपके बॉडी के बहुत सारे फिजियोलॉजिकल फंक्शंस के लिए जरूरी है। साथ ही साथ ये जो बैक्टीरियाज हैं जो दही के अंदर हैं, जो हमने खाया है, ये बैक्टीरिया हमें हेल्प करते हैं किससे, बहुत सारे स्टमक इंफेक्शन से बचाते हैं। दूसरे जो पैथोजन आ रहे हैं उन पैथोजन से हमें क्या करते हैं, वो वहां से भी बचाते हैं। तो ये विटामिन बी ट्वेल्व का कंसंट्रेशन बढ़ा रहा है, पहली चीज। दूसरा, स्टमक इंफेक्शन से प्रोटेक्ट कर रहा है, दूसरी चीज। तीसरी चीज, जो लोग दही दूध नहीं डाइजेस्ट कर पाते थे वो भी दही खा के अपना काम आराम से चला रहे, दही वो डाइजेस्ट कर पा रहे हैं। क्यों? Because of lab या लैक्टोबैसिलस की वजह से। तो this was the first use given in your NCERT, the curd formation. कैसे होता है, क्या फायदा, सब कुछ आपको यहां पे मिल गया है। चलिए मूव करते हैं the second household product. NCERT क्या बोल रही है जरा देखें। Okay, second household product है आपका चीज, राइट। चीज है। चीज में भी आपने देखा होगा, जिन लोगों को चीज बहुत पसंद है, वैसे कुछ लोग होते हैं ना कि हर चीज ही चीज वाली चाहिए, हर चीज कैसी चाहिए, चीज वाली। मतलब हम पिज्जा खाएंगे एक्स्ट्रा चीज दे देना, हम सैंडविच खाएंगे चीज खाएंगे, हम मैगी खाएंगे चीज मैगी खाएंगे, हर चीज में क्या करेंगे, चीज जोड़ लेंगे। तो ये चीज कैसे बनता है, इस चीज का फॉर्मेशन भी इन्हीं Microbes के द्वारा किया जाता है। लेकिन बहुत बढ़िया सा सवाल आपके प्रीवियस ईयर में आ भी चुका है, इसलिए बहुत ध्यान से देखना कि क्या गलती हो सकती है आपसे। चीज कैसे बनाया गया है, है ना, उसका टेक्सचर कैसा है, उसका एरोमा कैसा है, इसके हिसाब से चीज को दो वैरायटी में बांटते हैं। The first one is Swiss cheese. पहले को क्या बोलते हैं, स्विस चीज। ये ऐसा चीज है जो बनाया गया है बैक्टीरिया के द्वारा।
बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। ये ऐसी चीज है जिसका फॉर्मेशन आप कैसे कर रहे हो? बैक्टीरिया के द्वारा। और कौन सा बैक्टीरिया, कौन सा बैक्टीरिया, नाम आप लोगों को आई होप कि याद होगा, प्रोपियानोबैक्टीरियम, प्रोपियानोबैक्टीरियम शर्मानी। क्या है नाम? प्रोपियानोबैक्टीरियम शर्मानी। ये कैसे बनाया? बैक्टीरिया से। ये ऐसा चीज होता है, आपने देखा होगा, ये ऐसा चीज होता है जो चीज की स्लाइस के ऊपर अगर आप देखोगे तो इस पे रैंडम प्लेसेस पे आपको इसके अंदर रैंडम प्लेसेस पे क्या मिलता है, ऐसे बबल, यहाँ पे बबल लाइक स्ट्रक्चर मिलते हैं। ये जो चीज बना हुआ है, ये जो चीज मैंने बनाया है, जो बबल वाला दिख रहा है, ये कैसे बना? बिकॉज ये बैक्टीरिया फर्मेंटेशन करके इसके अंदर प्रोड्यूस करते हैं carbon dioxide gas, carbon dioxide gas produce करते हैं। और ये गैस जब इस चीज से निकलता है तो इसके बबल का स्ट्रक्चर इसके ऊपर बना रह जाता है। This type of cheese is called as Swiss cheese. इसी को आप क्या बोलते हो? Swiss cheese. तो चीज में पहली वैरायटी क्लियर है कि ये स्विस चीज बोल रहे हैं क्योंकि इसके ऊपर बबल्स दिख रहे हैं। ये जनरली बैक्टीरिया से बनाया गया और कौन से बैक्टीरिया से बनाया गया क्लियर है। तो सर सेकेंड वैरायटी जरा देखो, सेकेंड वैरायटी को बोलते हो आप Roquefort cheese. What is this? This is Roquefort cheese. और इस रॉकफोर्ट चीज को जो बनाया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान से देखना, इसका फॉर्मेशन आप बैक्टीरिया के हेल्प से नहीं करते, ये बैक्टीरिया के द्वारा नहीं बनाया जाता। फिर कैसे बनाया जाता है? एक्चुअली में ये बनाया जाता है फंगस। ये कैसे बनाया जाता है? फंगस से। ये देखो इसको कैसे बनाया? बैक्टीरिया से। इसको कैसे बना रहा है? फंगस से बना रहे हैं हम, फंगस से। नाम आपको देख के कंफ्यूज नहीं होना है। आप जब भी नाम खोजने की कोशिश करोगे, एनसीईआरटी ने दिया ही नहीं इसीलिए नाम, कि आपको डाउट ना हो, लेकिन आप नाम खोजने की कोशिश करो तो आपको नाम जनरली क्या मिलता है मैं बता देता हूं, बट एनसीईआरटी ने दिया नहीं है। पर आप नाम खोजोगे तो आपको नाम यहां पे भी प्रोपियोनोबैक्टीरियम रॉकफोर्टी दिखाया जाता है, और आप ये नाम देखते ही कंफ्यूज हो जाओगे। पूरा ही लिख देता हूं मैं भी, मैं भी क्या कर देता हूं, पूरा ही लिख देता हूं, कोई बात नहीं। आप जब भी नाम खोजोगे तो क्या मिलेगा, इसके नाम में भी प्रोपियोनी बैक्टीरियम, राइट। और प्रोपियोनी बैक्टीरियम देखते ही आपको लगता है कि सर ये भी तो बैक्टीरिया से बनाया गया है, लेकिन ऐसा नहीं है। बस इसका कुछ स्पेसिफिक नाम देने के लिए आपको नाम एक जैसा दिखे इसके लिए हमने रख दिया, बट एक्चुअली में ये क्या है, फंगस है, राइट। ये फंगस के द्वारा बनाया गया है रॉकफोर्ट चीज। और अगर आप इस वाले चीज को देखोगे, कभी आपको ये चीज दिखाई देगा तो ये कुछ ऐसे दिखाई देता है।
ये चीज हो गया। इस चीज के ऊपर फंगस पूरे चिपके रहते हैं। आप देखोगे ऐसे ऐसे इसके ऊपर फंगस की कॉलोनीज बनी रहती हैं। ये ऐसा वाला चीज है जिसे आप बोल रहे हो क्या, रॉकफोर्ट चीज। तो फटाफट चीज दो variety, Swiss cheese, Roquefort cheese, एक को बनाया बैक्टीरिया से, एक को बनाया फंगस से। एक के अंदर बबल्स बबल्स दिखते हैं डायग्रामेटिकली देखोगे तो, और एक के अंदर इसके ऊपर लगता है कि प्रॉपर फंगस के हाइफाज चिपके हुए ऐसे ऐसे स्टेन्स, ऐसे ऐसे स्पॉट्स दिखाई देते हैं। तो I think कि चीज की कहानी क्लियर है। चलिए बढ़ते हैं अगले हिस्से में। The next part is bread. ये तो सबके लाइफ का हिस्सा है। ब्रेड तो मोस्ट ऑफ द पीपल खाते हैं। ब्रेड को कैसे बनाते हैं इसके बारे में भी फटाफट देख लेते हैं। ब्रेड मेकिंग में क्या करते हैं हम, क्या करते हैं, कोई भी एक बैटर लेते हैं ना, जो सोर्सेस ब्रेड के बनाने के जो आटा उसमें यूज होता है वो कुछ भी हो सकता है, उसके हिसाब से ब्रेड की वैरायटीज बदलती रहती है, बट बेसिक चीज Microbes बिल्कुल श्योर रहते हैं कि एक ही है। आपने क्या किया, कोई भी फ्लोर ले लिया अपने सोर्सेस के हिसाब से ब्रेड मेकिंग में आप जो भी बनाते हो, इस फ्लोर का आटा जब आप गूंथ लेते हो, जब उसको मेस कर लेते हो, बैटर फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हो, तो आप यहां पे यूज करते हो एक बैक्टीरिया जिसका नाम है सैक्रोमाइसीज माइसीज सेरिवेसी। क्या है नाम? सैक्रोमाइसीज सेरिवेसी। आप इसको इसके अंदर डाल देते हो और जैसे ही ये बैक्टीरिया इसके अंदर जाता है, यहां पे प्रेजेंट न्यूट्रिशनल वैल्यू को, यहां फ्लोर के अंदर प्रेजेंट जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है उसको ये फर्मेंटाइज करना शुरू कर देता है और अल्कोहलिक फर्मेंटेशन करके C two H five O H lactic acid, क्या क्या चीजें, lactic acid plus carbon dioxide gas, दो चीजें बनाता है। तो जब आप ब्रेड को बना रहे हो तो उस समय आपने क्या किया, बैक्टीरिया यूज किया सैक्रोमाइसिस, दैट्स वाई ये भी आपके एग्जाम में आ चुका है। इसे बोलते हो आप बेकर्स यीस्ट। आप इसे क्या बोलते हो, बेकर्स यीस्ट बोलते हो। सैक्रोमाइसिस सेरिवेसी को क्या बोलते हो आप, ब्रेकर्स यीस्ट। और ये बैक्टीरिया जो ये बनाया है इसने लैक्टिक एसिड और कार्बन डाइऑक्साइड, जैसे ही इस ब्रेड को आप पकाते हो ये वेपर फॉर्म में निकल जाते हैं। इसीलिए जब भी आप ब्रेड को देखते हो उस ब्रेड में आपको बहुत सारे पोर्स दिखाई देते हैं, छेद दिखाई देते हैं। देखा है ना आप लोगों ने, ब्रेड के अंदर छोटे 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 छेद दिखाई देते हैं और ब्रेड कैसा होता है, सॉफ्ट हो जाता है, क्योंकि उसके अंदर से ये गैस बबल्स के फॉर्म में निकल जाते हैं जो ब्रेड को पोरस बना देते हैं और स्पॉन्जी बना देते हैं। तो ब्रेड मेकिंग में Saccharomyces cerevisiae, that's why we call it baker's yeast. What next?
ठीक है, कुछ कुछ स्पेशल स्पेशल सी बातें थोड़ी थोड़ी और कर दी हैं जो आपको यहाँ पे देख लेना है। क्या क्या दिया? तौड़ी, बेटर और एससीपी। तौड़ी क्या है? आपने देखा होगा साउथ इंडिया में बड़ा फेमस है। ये एक फर्मेंटेड प्रोडक्ट है जहां पे ताड़ का पेड़ मान लो, पाम, जहां पे पाम सैप लिया जाता है और उस पाम सैप को नेचुरली फर्मेंटाइज किया जाता है। इसको का, इसका क्या कर देते हैं? फर्मेंटेशन कर देते हैं नेचुरली Microbes के हेल्प से, और इससे बन जाती है ताड़ी, है ना। यूपी बिहार वालों को भी पता होगा, यूपी बिहार वालों में भी ये कल्चर है ताड़ी पीने का। पेड़ के ऊपर एक देखते हो सुबह सुबह एक आदमी आता है, पैर में रस्सी फंसा के फटाफट पेड़ पे चढ़ता है, वहां काटता है और वहां पे मिट्टी का बर्तन लगा देता है, जहां पे उस ताड़ के पेड़ से drop by drop drop by drop वहां पे इकट्ठा होता रहता है और बाद में उसको छोड़ दिया जाता है। और वो रात भर, रात का शाम को काटता है, रात भर वहां पे क्या होता है, न्यूट्रिशन होने की वजह से बैक्टीरियाज पहुंच जाते हैं, उसको फर्मेंटाइज करते हैं और सुबह सुबह लोग छान के पीना शुरू कर देते हैं। उसी ताड़ी की बात कर रहे हैं, ये कोई विदेशी वर्ड नहीं है, बट साउथ इंडिया में इसका कल्चर बहुत ज्यादा है। तो ये ताड़ी भी कैसे बनाया जाता है? बैक्टीरियल फर्मेंटेशन से, राइट। नेक्स्ट बैटर, इसका तो सब लोग जानते हैं, आपने देखा भी है कि आप जब घर पे आटा गूंथ रहे हो, आपको डोसा बनाना है, आपको जलेबी बनाना है, तो आपको वो आटा थोड़ा पफी चाहिए होता है, थोड़ा फूला चाहिए होता है, तो आप क्या करते हो, उसको भी फर्मेंटाइज करवाते हो। तो बैटर मतलब डोसा मेकिंग, इडली बना रहे हो या जलेबी बना रहे हो, है ना। देखा है ना जलेबी वाली दुकान पे तो सबने देखा है, है ना। इडली, डोसा, जलेबी ये बनाने के लिए जो आटा है, इस आटे में भी आप क्या कराते हो, फर्मेंटेशन, ताकि वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड बने और वो आटा थोड़ा क्या हो जाए, फफी हो जाए। इसको आप बोलते हो डफ। इसको आप डफ बनाने के लिए क्या कोशिश करते हो, उसके अंदर फर्मेंटेशन करवाते हो, राइट। एससीपी, इसका पूरा नाम होगा, अगर मैं आपको याद करने के लिए बता दूं, ये शॉर्ट फॉर्म लिखा है, this is single cell protein. What is this? This is single cell protein. ये कैसे बनाया? बहुत सारे Microbes को पकड़ा जिनके अंदर से प्रोटीन का फॉर्मेशन हो रहा था। वो Microbes फंगस भी हो सकते हैं, फंगाई लिया जो प्रोटीन प्रोड्यूस कर रहे थे। आपने क्या लिया? बैक्टीरियाज लिए जो प्रोटीन प्रोड्यूस कर रहे थे। आपने क्या लिया? एल्गीज लिए जिनके अंदर प्रोटीन बनते हैं, और इन सब प्रोटीन को एक सेल के अंदर मिला दिया, उसे आप बोल देते हो सिंगल सेल प्रोटीन। और इसे हम लोग यूज करते हैं कैसे?
As a food supplement. आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे एड्स आते हैं फूड सप्लीमेंट्स के कि भाई खाने के साथ साथ इसको भी खाइए, आपके अंदर इन चीजों की कमी नहीं होगी। तो प्रोटीन के लिए एससीपी यूज किया जाता है एज अ फूड सप्लीमेंट। तो this was this was the microbes in household product. ये Microbes का कहां यूज था? हाउस होल्ड प्रोडक्ट में। क्या क्या डिस्कस कर लिया? कर्ड कैसे बनाया, ब्रेड कैसे बनाया, चीज कैसे बनाया, और ये कुछ नॉर्मल नॉर्मल सी बातें हमने कर लिया। अब देखते हैं Microbes का दूसरा प्रोडक्ट जो आप लोगों को बहुत पसंद आने वाला है। क्या बोल रहे हैं? Industrial production. Microbes का यूज इंडस्ट्रीज में क्या-क्या बनाते हैं हम Industrial production में Microbes के हेल्प से। आप बनाते हैं बेवरेजेस, जो फर्मेंटेड बेवरेजेस हैं, जैसे विस्की, जैसे बियर, जैसे वाइन, ये सब फर्मेंटेशन के प्रोडक्ट हैं और Microbes के द्वारा ही बनाए जाते हैं। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट एक ऐसी चीज जिसने इस पूरी दुनिया में मेडिसिन साइंस को चेंज कर दिया, antibiotic. This is also formed by the bacteria for the microbes and chemicals. बहुत सारे केमिकल्स जो हम अपने लाइफ में यूज करते हैं, ऐसे केमिकल्स को बनाया। आप कुछ सर्टेन एंजाइम्स बनाते हैं, ये भी आपके डेली लाइफ में यूज होते हैं। और Industrial स्केल में सर्फ के अंदर, साबुन के अंदर, डिश वॉश के अंदर आप इन एंजाइम्स को यूज करते हो। और कुछ मॉलिक्यूल्स ऐसे हैं जिन्हें हम बोलते हैं Bioactive Molecule, जो हम Microbes से लेते हैं और अपनी बॉडी में अपने हेल्थ को बेटर बनाने के लिए यूज करते हैं। कैसे, क्या-क्या है, आइए एक-एक करके देखते हैं। सबसे पहले फर्मेंटेड बेवरेजेस। अच्छा लगा ना सुन के, देख के अच्छा लगा ना? फेवरेट टॉपिक आ गया ना आप लोगों का बेवरेजेस का। यस, भारत में या पूरी दुनिया में ये बहुत पुरानी प्रथा रही है। अब लास्ट चैप्टर में पढ़ाया था नहीं करना है, सिखाया था नहीं करना है, because इसके हमारे हेल्थ के ऊपर बहुत ही हजार्डस इफेक्ट होते हैं, बहुत ही खतरनाक तरीके से हमारे हेल्थ को इफेक्ट करता है, इसलिए दूर रहना है। बट हम अभी ये सीख रहे हैं कि इसको बनाते कैसे हैं। तो बहुत क्लियर सी बात है कि इंसान की एक प्रथा है, राजा महाराजा भी ये करते थे। कैसे? अगर जीत हुई, लड़ाई में जीत हुई तो जीत की खुशी में पिएंगे, अगर लड़ाई में हार हुई तो हार के दुख में पिएंगे। मतलब ये जो बेवरेजेस हैं, जो मदिरा है, जो अल्कोहल है, इसका रिलेशन मानव से बहुत पहले से है और आज भी यही है। अगर हम परेशान हैं तो भी लोगों का एक ऐसा माइंडसेट बन चुका है, एक साइकोलॉजिकल ऐसी थॉट डेवलप हो चुकी है कि हमारे माइंड को काम रखने के लिए हमें क्या चाहिए, भाई दो पेग दे दे, अगर हम खुश हैं दो पैक तो बनती है, यस और नो। दुख है तो दुखी है तो भी लेना है, खुशी है तो भी। बहाना चाहिए, इग्नोर मारो, ये बहाने छोड़ो और बस पढ़ाई करो एग्जाम के लिए, है ना। कैसे बनाते हैं ये अल्कोहल या ये बेवरेजेस, आओ दिखाता हूं। यहां पे microbes specially yeast have been used from the immemorial time for the production of beverages. हमें याद भी नहीं है, पुराने समय में जब साइंस वाइंस नहीं थी तब भी लोग क्या करते थे, इन Microbes के हेल्प से बेवरेजेस बनाते थे, अल्कोहलिक प्रोडक्ट बनाते थे। और आज हम इसे Industrial स्केल पे ले आए हैं क्योंकि कंजप्शन इतना बढ़ चुका है कि नेचुरली बनाने से आपका काम नहीं चलेगा। और कंजप्शन के साथ साथ एक चीज और बढ़ चुका है, वो यहां दिखाता हूं। देखो ये फिर से वही सैक्रोमाइसिस सेरिवेसिस, इसी के बारे में बताया था क्या, इसी को आप बेकर्स यीस्ट भी बोल रहे थे क्योंकि बेकिंग इंडस्ट्री में आप ब्रेड मेकिंग में यूज कर रहे थे, इसलिए आप इसे क्या बोल रहे थे, बेकर्स यीस्ट। सेम प्रोडक्ट को आप ब्रीवर्स यीस्ट भी बोलते हो। Why brewers yeast? Yes, because alcoholic fermentation के लिए भी सेम सैक्रोमाइसिस सेरिवेसी ही यूज किया जाता है। यानी इसका दो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, बेकर्स यीस्ट एंड ब्रेवर्स यीस्ट। ये दोनों नाम याद रखना है। करते क्या हैं हम, किसी भी अपने रिलायबल सोर्स से जहां से भी हमें ग्लूकोज मिले, जनरली आप कोई ग्रेन ले लेते हो, आप कभी-कभी कोई फ्रूट जूस ले लेते हो ना, बहुत सारे फ्रूट्स यूज कर सकते हो जैसे शुगर केन। आप कोई स्पेसिफिक सोर्स लेते हो और यहां से आप लेते हो ग्लूकोज, और उस ग्लूकोज के अंदर फर्मेंटेशन कराने के लिए डाल देते हो क्या, सैक्रोमाइसिस सेरिवेसिस इसको। और ये फर्मेंटेशन होके यहाँ पे अल्कोहलिक फर्मेंटेशन होता है, जहां पे बनता है lactic acid plus carbon dioxide. और इस अल्कोहलिक फर्मेंटेशन में, सॉरी अल्कोहलिक फर्मेंटेशन बोल के एसिड लिख दिया, my fault, आप बनाते हो इथेनॉल ना, आपने पढ़ा है ना, दोनों टाइप से फर्मेंटेशन होते हैं, एक जगह पे एसिड, एक जगह पे अल्कोहलिक। तो यहाँ पे ये अल्कोहलिक फर्मेंटेशन करा रहा है, यहाँ पे क्या बन रहा है, इथेनॉल। और ये जो इथेनॉल है, ये जो इथेनॉल है, ये जो इसको आप अल्कोहल के तरह यूज करते हो। बट एक समस्या है, एक समस्या है सर, अगर हम इसको नेचुरली ऐसे फर्मेंटाइज करते हैं with the help of bacteria, with the help of yeast Saccharomyces cerevisiae, तो इससे जो फर्मेंटेशन होता है इसके अंदर, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैक्सिमम 13%।
तेरह परसेंट के आसपास का अल्कोहल बस बनता है। इसके बाद तेरह परसेंट के बाद क्या होता है कि अगर ये बैक्टीरिया अल्कोहलिक फर्मेंटेशन कर रहा है तो वो जिस बर्तन के अंदर हो रहा है वो बर्तन पॉइजनस होने लगता है, क्योंकि आपको अल्कोहल बना के अल्कोहल को हटाना भी होता है, बैक्टीरिया की उसमें डेथ हो जाती है और ये जो अल्कोहल बनी है ये हो जाती है जहरीली शराब। आपने सुना होगा कि यहाँ पे इतने लोगों की जहरीली शराब पीने से मौत, वो कैसे होती है? वो ऐसे होती है जो आपने नेचुरली बनाया है लेकिन उसमें तेरह परसेंट से ज्यादा हो गया, देन इट टर्न्स पॉइजनस, ये जहरीला हो जाता है। सर फिर हम लोग पीते कैसे हैं? विस्की के अंदर, रम के अंदर, ब्रांडी के अंदर तो अल्कोहल का परसेंटेज बहुत ज्यादा होता है। यस, लेकिन वो नेचुरली नहीं हो सकता, नेचुरली मैक्सिमम थर्टीन परसेंट तक जा सकते हो आप। फिर कैसे करते हैं? उसके लिए आप यूज करते हो डिस्टिलरीज, है ना। आपके इंडस्ट्रीज में डिस्टिलेशन करने के लिए डिस्टिलरीज लगी है, जहां पे आप इसको ले जाते हो और इसका डिस्टिलेशन करते हो। Depending on the type of raw material, क्या रॉ मटेरियल यूज हुआ है और फर्मेंटेशन के लिए इसका क्या प्रोसेसिंग किया गया है। क्या प्रोसेसिंग का मतलब कि क्या इसका डिस्टिलेशन किया गया है, because distillation increases alcoholic concentration. Distillation क्या करता है? अल्कोहलिक कंसंट्रेशन इंक्रीज करता है। तो आपने इसका डिस्टिलेशन किया है या नहीं किया है? अगर आपने इसका डिस्टिलेशन नहीं किया है देन दिस इज अनडिस्टिल्ड, और आपने कर दिया तो आपने अल्कोहल का कंसंट्रेशन क्या कर लिया? बढ़ा लिया। अनडिस्टिल्ड प्रोडक्ट आपसे यही पूछा जाता है कि which of the following are distilled और इनमें से कौन-कौन अनडिस्टिल्ड है। तो बस दो याद करना है। अनडिस्टिल्ड के अंदर सिर्फ दो प्रोडक्ट है, एक है आपका बियर, याद करो एट परसेंट के आसपास अल्कोहलिक कंसंट्रेशन पढ़ा है ना, एट परसेंट वॉल्यूम बाय वॉल्यूम ऐसा कुछ बॉटल पे लिखा होता है। अल्कोहल बियर हो गया और क्या हो गया, वाइन। बियर और वाइन के अंदर ये अनडिस्टिलेशन से बने हुए हैं, इसलिए अल्कोहल का कंसंट्रेशन क्या होता है, कम होता है। लेकिन डिस्टिल्ड प्रोडक्ट जो आप लोगों के पसंद वाले हैं, इनके अंदर जरा देखें, जैसे ब्रांडी, रम, विस्की, इन सब चीजों के अंदर जो प्रोडक्ट है, जो, जो अल्कोहल का कंसंट्रेशन है वो क्या होता है, बहुत ज्यादा। क्यों? बिकॉज ये डिस्टिलेशन के प्रोडक्ट है, राइट। तो आपको बस दो चीज याद कर लेना, अनडिस्टिल्ड कौन कौन से हैं। अगर आपको अनडिस्टिल्ड में बियर और वाइन याद है तो बाकी सब कैसे बने हैं? डिस्टिलेशन से। यही फर्मेंटेड बेवरेजेस क्यों बोला? बिकॉज इन्हें पहले नेचुरली फर्मेंटाइज किया आपने ब्रीवर्स यीस्ट के हेल्प से, सैक्रोमाइसिस सेरिवेसी के हेल्प से, एंड फर्मेंटेशन करने के बाद डिस्टिलेशन करके आपने इसके अंदर अल्कोहल का प्रोडक्शन बढ़ा लिया है, अल्कोहल का कंसंट्रेशन बढ़ा लिया है, और अब आप इसे मार्केट में लोगों को दे सकते हैं ताकि वो अपने जश्न में या अपने दुख में आराम से इसका सेवन करें और आराम से सोए घरों पे। यस और नो, है ना? चलो पड़ोसियों को परेशान ना करें स्पेशली ये करने के बाद। What next? Antibiotics बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी खुद ही एक लाइन के हेल्प से आपको ये समझाने की कोशिश करती है। जरा देखें, antibiotic produced by microbes are regarded as, क्या जो एंटीबायोटिक का प्रोडक्शन हुआ माइक्रोब से ये क्या माना जाता है? One of the most significant discoveries of the twentieth century. <coughs> ये बीसवीं शताब्दी की सबसे बड़ी खोजों में से एक है। क्यों? Because have greatly contributed towards the welfare of human society, क्योंकि इसने ह्यूमन सोसाइटी के लिए, ह्यूमन रेस के लिए मेडिसिनल फील्ड में एक बहुत बड़ा योगदान दिया है। आपने भी देखा होगा, अभी कुछ भी होता है तो नॉर्मल लोग ऐसे पागल हो चुके हैं, ऐसे रिलायबल हो चुके हैं, डिपेंडेंट हो चुके हैं, छोटी से छोटी चीज पे यार एक काम करते हैं एंटीबायोटिक खा लेते हैं, एक काम करते हैं एंटीबायोटिक खा लेते हैं, हर चीज में क्या एंटीबायोटिक। लेकिन इसकी खोज कैसे हुई, ये क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा यहां। इसकी जो खोज हुई, इसकी खोज का क्रेडिट जाता है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग साहब को। किसको? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग साहब को, जो साइंटिस्ट थे और वो अपने लैब के अंदर कुछ रिसर्च कर रहे थे, जिसके लिए इन्होंने एक पेट्री डिश बनाया। अपने रिसर्च लैब के अंदर एक पेट्री डिश बनाया जिसके अंदर एगारोज जेल था, मतलब न्यूट्रिशन था। यहाँ पे क्या था? न्यूट्रिशन। और न्यूट्रिशन होने की वजह से क्या होता है, न्यूट्रिशन होने की वजह से बैक्टीरियाज हर जगह हैं, ओमनी प्रेजेंट, तो फटाफट जहां पे न्यूट्रिशन मिलता है वहीं पे आ जाते हैं वो अपना खाना खाने, तो इनके ऊपर बैक्टीरियाज का कल्चर बन जाता। लेकिन जब उन्होंने किसी रीजन से उनको ये पेट्री डिश धोने का टाइम नहीं मिला, है ना, उन्होंने दो तीन दिन लेट कर दिया, और जब वो पेट्री डिश को देखा उन्होंने, तो उन्हें लगा कि इस पेट्री डिश में कुछ चीजें पहले से अलग दिख रही। क्या इन्होंने देखा कि इस पेट्री डिश में बैक्टीरिया की कॉलोनी बनी तो है, इसमें बैक्टीरिया की कॉलोनी बनी है, लेकिन वहां पे नहीं बनी बैक्टीरिया की कॉलोनी जहां पे फंगस थे। जहां पे फंगस थे वहां पे कॉलोनी नहीं बनी। ये देखेंगे, ये है फंगल कॉलोनी और ये है बैक्टीरियल कॉलोनी। इन्होंने जब ऑब्जर्व किया तो इन्हें पता चला कि इस पेट्री डिश में कॉलोनी दोनों की है, लेकिन फंगस जहां पे है ना वहां पे बैक्टीरिया नहीं है, जबकि न्यूट्रिशन तो पूरे प्लेट में है तो बैक्टीरिया हर जगह होना चाहिए। इन्होंने जब इसको प्रॉपरली और अच्छे से ऑब्जर्व किया तो उन्हें समझ में आया कि जो फूड पॉइजनिंग कॉज करने वाला बैक्टीरिया है, यही बैक्टीरिया था वहां पे स्टेफाइलोकोकस, वो बैक्टीरिया इस फंगस के आसपास इसलिए ग्रो नहीं हुआ क्योंकि ये फंगस कॉलोनी से, इन फंगल कॉलोनी से कोई केमिकल सिक्रीट हो रहा था जिसने बैक्टीरियाज के ग्रोथ को अपने आसपास के एरिया में होने से रोक दिया, और इसी सब्सटेंस को, इसी केमिकल को बोला गया एंटीबायोटिक। क्या बोला गया? इसी को बोला गया एंटीबायोटिक, कि ये एक केमिकल है जिसने एक लाइफ को यहां पे ग्रो होने से क्या कर दिया, रोक दिया। और सबसे पहला जो एंटीबायोटिक था, जो सबसे पहला एंटीबायोटिक जिसको आपने देखा डिस्कवर्ड किया गया, डिस्कवरी हुई, that was penicillin. Penicillin was the first antibiotic. Penicillin initially जो एंटीबायोटिक्स थे वो निकाले गए थे पेनिसिलियम नोटेटम से, राइट। किससे निकाला गया था? पेनिसिलियम नोटेटम से। लेकिन जब हमें बहुत ज्यादा अमाउंट में नीड पड़ने लगी किसकी, एंटीबायोटिक्स की, जब हमें पता चला कि यार हम इससे बैक्टीरिया को ग्रो होने से रोक सकते हैं, बैक्टीरियल इंफेक्शन को ट्रीट कर सकते हैं, तो ये सबके लिए बनाया जाने लगा। और जब इसका प्रोडक्शन बढ़ाया जाना था तो हम पेनिसिलियम नोटेटम से आजकल नाउअडेज यूज ना करके आप इसके जगह पे यूज करते हो पेनिसिलियम क्राइसोजेनम। करंट डेज में आप क्या यूज करते हो? पेनिसिलियम क्राइसोजेनम यूज करते हो। ओवरऑल आपने जो भी एंटीबायोटिक पाया वो पाया एक Microbes के हेल्प से, एक फंगस के हेल्प से, दैट इज पेनिसिलियम नोटेटम या पेनिसिलियम क्राइसोजेनम। और इसके बाद इसकी डिस्कवरी का जो क्रेडिट है वो जाता है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग साहब को, जिन्होंने ये पेट्री डिश देखा और इसको डिटेक्ट किया। जब एक बार इसको मिल गया तो इसके बारे में इसका एक बहुत बढ़िया सा लाइन है एनसीईआरटी में कि इसका इफेक्टिव एंटीबायोटिक फुल पोटेंशियल, ये पूरी तरीके से पोटेंशियली एंटीबायोटिक इसको स्टैब्लिश किया गया, बनाया गया Ernest Chain and Howard Florey के द्वारा। दो लोग हैं, Ernest Chain and Howard Florey ने क्या किया, इसको मेडिसिनल यूज में इसको फुली पोटेंट एंटीबायोटिक बना के लेना यूज करना शुरू किया। और 1945 में, 1945 में इनको इस डिस्कवरी के लिए फ्लेमिंग साहब को चेन को और फ्लोरे को इनको नोबेल प्राइज भी मिला। क्यों? क्योंकि इन्होंने वर्ल्ड वार टू में इसको यूज किया गया पहली बार, और वर्ल्ड वार टू में जहां पे पहले की लड़ाइयों में क्या होता था, सैनिक घायल हो गए, सैनिक चोटिल हो गए, उनके जहां पे घाव थे वहां पे इंफेक्शन हो सकता लड़ाई में जान नहीं गई, वो इंफेक्शन से मर जाते थे। लेकिन जब ये पहली बार यूज किया गया तो पाया गया कि nineteen forty, sorry, world war two में जो सैनिक थे उनका जब उनके बॉडी पे इसको यूज किया गया तो उन्होंने देखा कि हाँ उनका इंफेक्शन रुक जा रहा है या इतना ज्यादा इंफेक्शन नहीं हुआ और उनकी रिकवरी जल्दी हो गई, और इसी वजह से 1945 में इन्हें इसके लिए नोबेल प्राइज भी दिया गया। तो this was antibiotic. What next? Antibiotic ने ऐसे Antibiotics के हेल्प से हमने बहुत सारी बीमारियों से छुटकारा पा लिया है, जैसे plague, whooping cough, diphtheria, leprosy, कुष्ठ रोग, ये सब बीमारियां एंटीबायोटिक की खोज होने की वजह से और एंटीबायोटिक के एप्लीकेशन से अब लगभग लगभग हमने क्या कर दिया है, खत्म कर लिया है। कुछ एसिड, मैंने बताया था कि बहुत सारे प्रोडक्ट आपने Industrial production में पढ़ लिया कि बहुत सारे फर्मेंटेड बेवरेजेस पढ़ लिए, Antibiotics पढ़ लिए। मैंने बोला था बहुत सारे एसिड प्रोड्यूस किए जाते हैं और ये इसमें आपको मैं कुछ समझा नहीं सकता, आपको रटना ही पड़ेगा। ये बिल्कुल ऐसा सेक्शन है कि कौन सा एसिड किससे बनता है, कौन सा एसिड किससे बनता है, ये देखना पड़ेगा। तो क्या दिया, जो सिट्रिक एसिड है इसके लिए एस्परजिलस नाइजर यूज कर लिया, एसिटिक एसिड के लिए एसिटोबैक्टर एसिटाई यूज कर लिया, नाम आसानी से याद रहता है, एसिटोबैक्टर एसिटाई एसिटिक एसिड। यहाँ पे देखो क्लॉस्ट्रीडियम बॉटुलिकम बुट्रिक एसिड ना, बॉटुलिकम और ब्यूट्रिक एसिड। यहाँ पे लैक्टोबैसिलस लैक्टिक एसिड, ये तो आप पहले से भी कर्ड में भी पढ़ चुके हो। लेकिन एक बढ़िया सा सवाल मैं बता देता हूं जिसपे आपकी नजर नहीं पड़ती, मैंने पहले भी इसको कैटेगराइज कर रखा है कि आप अगर देख रहे हैं तो ये नीचे के तीनों के तीनों क्या है, ये नीचे के तीनों के तीनों क्या है, बैक्टीरियाज है। ये एस्परजिलस नाइगर इज फंगस, ये क्या है, फंगस। तो आपसे पूछा जा सकता है कि इसमें कौन सा एसिड ऐसा है जो फंगस के द्वारा बना है। आपसे पूछा जा सकता है कि इसमें कौन सा, इसमें से ऑड वन आउट बताओ, जो इसमें इनमें से ऑड है, तो odd one out will be हमेशा फंगस वाला एसिड, सिट्रिक एसिड या फंगल एस्परजिलस नाइजर होगा, बिकॉज ये फंगस है, राइट। तो ये चीज को आपको ध्यान में रखना है। Next one is.
कुछ एंजाइम्स, क्या बोल रहे हैं आप? एंजाइम्स के बारे में कि बहुत सारे एंजाइम्स बनाए जाते हैं Microbes के हेल्प से। आपको डायरेक्टली एंजाइम का नाम और वो कहां पे यूटिलाइज होते हैं, बस दो चीजें पढ़नी है। एंजाइम का नाम क्या है? लाइपेस। कहां पे यूज होता है? Removing oily stain from the laundry. अब एक बात सुन लो, आपके कपड़े से दाग कौन सा जल्दी नहीं जाता? तेल वाला। यस और नो? आपने कुछ खाना वाना खाया और उस पे से ऑयल आपके कपड़े पे गिर गया जो जल्दी जाता नहीं है, स्टेन के फॉर्म में रह जाता है। और लाइपेज क्या डाइजेस्ट करता है? Lipase for lipid digestion. तो डिटर्जेंट के अंदर या आपके जो वो कपड़े धोने वाले साबुन होते हैं उनके बास के अंदर आप लाइपेज यूज कर लेते हो, जिससे आपके वो धाग दाग धब्बे बहुत इजीली चले जाते हैं, वो स्टेन बहुत आसानी से मिट जाते हैं। और उसी को आप बोलते हैं कि एक ये जो सफेदी है टाइड वाली वाइट है, है ना, कोई दूसरी नहीं। क्यों? क्योंकि उसके अंदर लाइपेज यूज किया जाता है, जिससे ये तेल वाले दाग धब्बे खत्म हो जाते हैं। What next? आप जितने भी बॉटल फ्रूट जूसेस पीते हो, आप पीते हो ना, जो फ्रूट जूसेस है मार्केट में मिलते हैं, ट्रॉपिकाना का ये फ्लेवर वो फ्लेवर, इन फ्रूट जूसेस के अंदर यूज किया जाता है क्या? पेक्टिनेज एंड प्रोटीएजेस। क्यों? इनको प्रॉपरली बनाया जाता है, इनको इनको प्रोटी पेक्टिनेजेस एंड प्रोटीएजेस से ही इनके सारे फाइबर्स को अलग किया जाता है, डाइजेस्ट किया जाता है। नहीं तो आप घर में जो जूस निकालते हो वो कैसे निकलता है? उसके अंदर बहुत सारे रेशे आते हैं, आते हैं ना, आपने नॉर्मल मशीन से निकाला या अपने घर में मिक्सर या जूसर से बनाया तो उसमें रेशे आते हैं। लेकिन आपने बॉटल जूस देखा है उसमें कोई रेशा नहीं होता। क्यों? क्योंकि उसके अंदर पहले ही हम क्या यूज कर लेते हैं? पेक्टिनेज एंड प्रोटीएजेस। वो सभी फाइबर्स को उनके अंदर पहले से ही क्या कर देता है? डाइजेस्ट कर देता है, और आप बॉटल जूस में इनको यूज करते हो। तो लाइपेज एंड पेक्टिनेज दो इंपॉर्टेंट। इसके अलावा भी कुछ चीजें हैं, फटाफट एक बार देख लो। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है स्ट्रेप्टोकाइनेज, बहुत ज्यादा स्ट्रेप्टोकाइनेज भी मिलता है Microbes के हेल्प से। और इसको यूज कैसे करते हैं? ये मिला किससे? स्ट्रेप्टोकोकस से। यूज कैसे करते हैं? ये रहा क्लॉट बस्टर की तरफ, बहुत important. This is clot buster. आपके हार्ट के वॉल में अगर कहीं पे क्लॉट हो गया है, कोरोनरी आर्टरी में कहीं पे ब्लॉकेज हो गया है, जिसके वजह से आपके हार्ट को प्रॉपर ब्लड नहीं पहुंच रहा, तो आपके हार्ट को ब्लड नहीं पहुंचता प्रॉपर, तो हार्ट की मसल्स को भी ब्लड नहीं पहुंचता, जिससे कि मसल्स के अंदर मायोकार्डियल इंफेक्शन हो जाता है। क्या हो जाता है? Myocardial infarction. मसल्स के अंदर एनारोबिक रेस्पिरेशन स्टार्ट हो जाता है, जिससे आपके हार्ट को बहुत नुकसान होता है। इसलिए आप इससे बचने के लिए क्या करते हो? क्लॉट बस्टर की तरह स्ट्रेप्टोकाइनेज यूज कर लेते हो, और ये स्ट्रेप्टोकाइनेज का यूज करने की वजह से आपको हार्ट अटैक के चांसेस कम हो जाते हैं।
इसके अलावा एक अब, अब आ जाते हैं हम कहाँ पे, जो आपको बताया था Bioactive Molecule, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है आपके एग्जाम के लिए, ये भी आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया। मैंने पहले ही बताया है, ये चैप्टर ऐसा है, छोटा सा है, बहुत छोटा सा चैप्टर है, इसमें बहुत डिटेल और कुछ ज्यादा ऐसा नहीं पढ़ना। सीवेज को छोड़ दो, सीवेज ट्रीटमेंट को, तो बाकी सब चीजें ऐसी है वन लाइन बिल्कुल रटने रटने वाली। लेकिन ये चैप्टर छोटा होते हुए भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। शायद ही ऐसा कोई साल जाता है जब इस चैप्टर से दो सवाल नहीं आए हैं। हर साल आपके बोर्ड में इस चैप्टर से दो सवाल मिल ही जाते हैं, तो इस बार भी आना है। और सारी लाइनें इसलिए आपकी क्या है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट। यहां पे देखिए Bioactive Molecules, कैसे Bioactive Molecules की तरह आपने यहां पे क्या लिया, आपने लिया cyclosporin A. Cyclosporin A is a use and कैसे यूज कर रहे हैं इसको, इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट। जब किसी के किसी बॉडी पार्ट को चेंज किया जाता है किसी दूसरे के बॉडी पार्ट से, मतलब किसी के बॉडी के अंदर ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन कर दिया आपने, तो at the time of organ transplantation बहुत ज्यादा चांसेस होता है कि आपके बॉडी की जो सेल्स है, उस जो आपने ट्रांसप्लांट यूज किया है उसको फॉरेन सेल्स मान के उसके ऊपर अटैक कर दें और उसको मारने लग जाए, हमारा इम्यून सिस्टम उसके अगेंस्ट जग ना जाए, इसके लिए हम यूज करते हैं साइक्लोस्पोरिन ए। क्या यूज करते हैं? साइक्लोस्पोरिन ए, जो इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग, ड्रग है। और ये बनता कैसे है? ये बनता है एक फंगस से जिसका नाम है ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम। इंपॉर्टेंट है और याद करना आसान होता है। यहाँ पे पॉलीस्पोरम है और नाम में भी स्पोरिन आ रहा है ना, तो याद करना आसान हो जाता है, आपको हेल्प हो जाएगी। और ऐसी छोटी-छोटी चीजें ही हैं बेटा इस चैप्टर में। नेक्स्ट स्टैटिन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, this is also very important. Statin, what is statin? Statin मिला आपको किससे? ईस्ट से। ईस्ट में भी किससे? मोनस्कस परप्यूरस से। किससे मिला? मोनस्कस परप्यूरस से। इसका क्या यूज है? ये हमारी बॉडी के अंदर जो ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल होता है उस ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल को लोअर करता है।
कम करता है, राइट। ये कोलेस्ट्रॉल की सिंथेसिस को क्या कर देता है, घटा देता है। ये देखो क्यों, क्योंकि ये कॉम्पिटिटिवली इनहिबिट करता है उस एंजाइम के साथ जो हमारी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल बना रहा है। हमारी बॉडी में जो एंजाइम कोलेस्ट्रॉल बना रहा है उस एंजाइम के साथ आके क्या ये स्टैटिन रिएक्ट कर जाता है, तो वो एंजाइम कोलेस्ट्रॉल नहीं बना पाता है। अल्टीमेटली आपके बॉडी में कोलेस्ट्रॉल का लेवल कम हो जाता है, जिससे कि आपको हार्ट डिसीजेज, हार्ट अटैक जैसी चीजें होने के चांसेस घट जाते हैं, राइट। तो हुआ ना आपके लिए useful. Next what, that is microbes in sewage treatment. और ये एक ऐसा हिस्सा है जिसे आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है, बिकॉज I know कि जो भी बहुत सारे बच्चों से बात होती है वो बोलते हैं सर पूरा चैप्टर तो इजीली रट लिया हमने, सब रटने वाली बात थी रट लिया, ये सर सीवेज ट्रीटमेंट समझ नहीं आया है ना, सीवेज ट्रीटमेंट हमारे पल्ले नहीं पड़ा। तो बेटा इस चीज को हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, आप लोग बस फोकस होके बने रहो। हम लोग इसे ऐसा कवर करेंगे कि ये आपके दिमाग से आज के बाद कभी जाएगा ही नहीं, राइट। तो सबसे पहले सीवेज ट्रीटमेंट करने के लिए हमें यह समझना है कि यार ये सीवेज है क्या, व्हाट इज सीवेज, और फिर तो सीखेंगे कैसे करते हैं, यस और नो। तो सबसे पहले Microbes In sewage Treatment, यहां पे देखेंगे कौन सा Microbes और कहां पे यूज होगा, ये बाद में करेंगे बात। पहले ये बताएं कि सीवेज क्या होता है, व्हाट इज सीवेज। आपने सुना होगा ना, घर के बाहर सीवर लाइन जा रही है, ये सीवर की पाइप है, यहाँ पे सीवर का पानी आता है। दैट वाटर जहां पे आपके घर का पूरा वेस्ट, आपने कपड़ा धुला, उस कपड़े से धुले हुए पानी जो जा रहा है वो, आपके यूटेंसिल्स, आपने बर्तन धुले उससे जो पानी जा रहा है वो, या आपके घरों के अंदर जो टॉयलेट्स हैं उन टॉयलेट्स का जो वाटर जहां से ड्रेन होता है, जहां पे जाता है, that line, that pipe is sewage pipe. साथ ही साथ जो बहुत बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियां हैं, इंडस्ट्रीज हैं, उनके अंदर प्रोडक्शन होने के वजह से जो Industrial production हो रहे हैं उनसे जो Industrial वेस्ट बनता है वो भी सीवेज वाटर में आता है। और आप एक बात बताइए, अगर हम इन सब चीजों को बाहर निकाल के किसी भी वाटर बॉडी में डाल दें, किसी भी नदी में डाल दें, तो हमें नहीं पता कि उस नदी का रेंज कितना बड़ा है, वो नदी कहां तक बहती है और कौन से गांव के लोग उसमें कपड़े धो रहे हैं, कौन से गांव के लोग उसे पीने की तरह यूज कर रहे हैं, कहां पे लोग उसमें नहा रहे हैं। इसलिए हम ये सब कूड़ा कचरा इस तरीके से नदी के अंदर नहीं डाल सकते। हमें उसको डालने के पहले उसको प्रॉपरली ट्रीट करना पड़ता है कि कोई पैथोजेनिक एक्टिविटी ना हो जाए, कहीं पे जाके कोई इंफेक्शन कॉज ना कर दे, किसी के बॉडी में जाके कोई डिजीज कॉज ना कर दे। हमें इसको क्या करना पड़ता है, ट्रीट करना पड़ता है। That is called as sewage treatment, right, sewage treatment. अब ये सीवेज ट्रीटमेंट करते कैसे हैं?
नदियों के किनारे बड़े-बड़े नदी तालाब के किनारे बहुत बड़े-बड़े सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स यूज किए जाते हैं। जो ट्रीटमेंट होता है, ये सीवेज ट्रीटमेंट किया जाता है सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट के अंदर, है ना। आप लोगों ने, बहुत लोगों ने देखा भी होगा, अगर कभी मौका मिले तो एक बार जरूर घूमिए, इन प्लांट्स को देखिए। Sewage treatment plant, short form में आप इनको एसटीपीज बोल देते हैं, है ना, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स। गवर्नमेंट भी ऐसे बहुत सारी स्कीम्स चला रही है, अभी आपको दिखाऊंगा, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, ताकि लोगों को इन Microbes के द्वारा होने वाले जो बैड इफेक्ट है उनसे बचाया जा सके, राइट। तो सीवेज के अंदर क्या-क्या है, इस सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में आप यूज करते हो चार चैम्बर्स को। इसके अंदर क्या होते हैं, चार बड़े-बड़े चैम्बर्स होते हैं ना सीवेज एसटीपीज में। इसके अंदर होते हैं फोर चैम्बर्स। एक बार फटाफट दिखाता हूं, तब आपको सिखाता हूं, ताकि आपकी एनसीईआरटी बहुत क्रिस्टल क्लियर आपको समझ में आ जाए। फोर चैम्बर्स होते हैं। पहला होता है प्राइमरी सेटलिंग टैंक। पहला क्या होता है, primary settling tank. Second one is aeration chamber. Second one is aeration chamber. Third one is secondary settling tank. Third one is secondary settling tank, and the last one is anaerobic digester. और आप देखेंगे कि अगर आप ये यूज करते हो तो आपको कितना ज्यादा बेनिफिट होता है अगर आप एसटीपीज को फॉलो करते हो। तो इससे आप कर क्या रहे हो, इन चैम्बर्स के हेल्प से जो सीवेज है, जिसके अंदर क्या है, हाउस होल्ड वेस्ट वाटर है, जिसके अंदर क्या है, फीकल मैटर, आपके घर का जो भी कूड़ा कचरा है, फीकल मैटर है ना, वो भी इसी के अंदर आ रहा है। हॉस्पिटल वगैरह की बात करें तो वहां से जो मेडिसिनल वेस्टेज है वो भी इनके अंदर है, और इंडस्ट्रीज से निकले हुए Industrial वेस्टेज। अब आप एक बात बताइए, जिस पानी के अंदर इतने सारे वेस्ट मटेरियल हैं, क्या आप इस पानी को डायरेक्टली किसी नदी में डाल सकते हो? क्योंकि मैंने बोला आपको नहीं पता कि इस नदी की रेंज कितनी है, कौन उसको पी रहा है, कौन नहा रहा है, कौन उससे कपड़े धो रहा है। इसलिए हम जब भी इस सीवेज को वाटर बॉडी में डालते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली आपको ये सारा पानी नदियों में डालना ही पड़ता है। तो जब भी आप डालते हैं आप क्या करते हो, एसटीपीज के थ्रू इसका ट्रीटमेंट कर लेते हो। अब इसमें Microbes कौन से यूज होते हैं, कहां यूज होते हैं, ये भी सिखाऊंगा, ये भी सिखाऊंगा। आइए शुरू करते हैं। पहले आपको ये याद रख लेना है कि जो सीवेज ट्रीटमेंट होता है ये होता है सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट एसटीपीज के अंदर, और इसके अंदर ही ये चार चैम्बर्स। अगर ये क्लियर है तो आगे बढ़ते हैं। और ये रहा आपके लिए कि इस सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में आप क्या करते हो, आप क्या करते हो इस सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में। यहां पे जो सीवेज का ट्रीटमेंट होता है वो दो स्टेजेस में होता है। कितने स्टेजेस में? दो स्टेजेस में। First stage is called as primary treatment. यहां पे प्राइमरी ट्रीटमेंट में कोई भी, कोई भी Microbes यूज नहीं होता। That's why this is called as physical treatment also. अभी दिखाऊंगा कौन से चैम्बर में कहां पे क्या हो रहा है, एक एक चीज दिखाऊंगा, बस देखते रहें। सेकेंड स्टेज में आप आ जाते हो सेकेंडरी ट्रीटमेंट में, इसे बोलते हैं बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट, बिकॉज ये वो सेकेंड स्टेज वो स्टेज है जहां पे आप Microbes के ट्रीटमेंट में, सॉरी सीवेज के ट्रीटमेंट में Microbes को यूज करने वाले, राइट। ये एक डायग्राम बना हुआ है एक एसटीपी के सभी स्टेजेस का। ये क्या है, एक एसटीपी के सभी स्टेजेस का डायग्राम बना हुआ है। आपको समझ में आ जाए इसके लिए मैं एक एक टैंक के बारे में, यस, एक एक टैंक के बारे में आपको समझाऊंगा कि कहां पे क्या हो रहा है। आप जहां पे देख रहे हैं, यहां पे मिल गया आपको दो stages, this is primary, this is secondary. है ना बच्चों, बिल्कुल डरना नहीं है, आप घबरा जाते हो सीवेज ट्रीटमेंट से। आराम से एक एक बात को देखो, बहुत अच्छे से क्लियर होगा। आपको ये डायग्राम दिख रहा है प्रॉपरली, आपको ये डायग्राम दिख रहा है प्रॉपरली। इसमें ये जो हिस्सा है मैं कवर कर रहा हूं, मैं कवर कर रहा हूं उस हिस्से को, आ, कौन सा कलर यूज विजिबल हो। ये जो हिस्सा है, ये इस हिस्से में क्या हो रहा है, प्राइमरी ट्रीटमेंट। बिकॉज ये जो एक टैंक के अंदर का हिस्सा है, जो एक टैंक के अंदर है, ये सब कुछ, ये सब कुछ कहा है, एक टैंक के अंदर है। दिस इज प्राइमरी ट्रीटमेंट, या इसी को हमने क्या बोला है, फिजिकल ट्रीटमेंट। क्या बोला है बच्चों, इसी को हमने बोला है फिजिकल ट्रीटमेंट। यहां पे आपको सिर्फ दो चीजें होती दिखेंगी, एक बार ध्यान से देखिए। जो भी वेस्ट मटेरियल आ रहा है, जो भी कूड़ा कचरा पानी के अंदर आ रहा है, वो सब आ रहा है पानी के अंदर। अगर आप देखेंगे तो दो चीजें हैं, एक तो वो जो इनके ऊपर तैर रही हैं, जिन्हें आप बोलते हो फ्लोटिंग वेस्ट या फ्लोटिंग डिब्रीज, और कुछ ऐसी जो पानी के अंदर मिले हैं और पार्टिकुलेट नेचर के हैं, जो पानी के अंदर अंदर है। एक तो सरफेस पे और दूसरा कहां पे, अंदर अंदर। हम जब इस चैम्बर में लेके आते हैं तो ये आया हमारा वेस्ट वाटर।
ये आया हमारा क्या, सीवेज वाटर, गंदा पानी यहां से आया। यहां पे दो चीजें हैं, एक तो पानी के अंदर घुला हुआ वेस्ट और एक इसके ऊपर तैरता हुआ वेस्ट। लेके आने के बाद इस पानी को सबसे पहले एक जाली दिख रही है आपको यहां पे, यहां पे तीन चार जालियां लगी होती है, तीन चार जालियां, एक जाली से बड़े बड़े पार्टिकल छट गए, नीचे वाले से उससे छोटे वाले, उससे नीचे उससे छोटे, उसके नीचे उससे छोटे, ऐसे तीन चार जालियां लगी होती है ताकि पानी के अंदर जो ऊपर ऊपर या जनरली जो पार्टिकल है उसके अंदर वो यहाँ पे क्या हो जाए, फिल्टर हो जाए। एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, इस तरीके से फिल्ट्रेशन हो रहा है। इसलिए आप इसे बोलते हो, इसलिए आप इसे बोलते हो सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन। एनसीईआरटी का वर्ड है ये, इसलिए इसे आप क्या बोलते हो, सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन। बहुत ध्यान से देखो, सब आ जाएगा समझ में। यानी प्राइमरी ट्रीटमेंट में आपने पहले क्या किया, आपने किया सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन। यहां पे ये जो फिल्टर्स लगे हैं इनके द्वारा, राइट। यहां पे जब ये बड़े-बड़े इसके अंदर फ्लोटिंग डेब्रीज जो होते हैं, जब वो फिल्टर हो जाते हैं तो आप इसे डाल देते हो एक बड़े से टैंक में। एक ही टैंक के अंदर ये सारी कहानी हो रही है एक्चुअली में, ये पार्ट दिखाया गया है। इसके अंदर आप इसको छोड़ देते हो, छन गया सारा कचरा, क्या हो गया, छन गया। छनने के बाद जो पानी है उसको छोड़ देते हैं कि वो सेडिमेंटेशन के लिए, कि इस पानी के अंदर तैरने वाले जो पार्टिकल हैं, जो इसके अंदर बड़े-बड़े छोटे-छोटे सैंड या ग्रिट लाइक पार्टिकल रह गए हैं, सैंड कोर्स पार्टिकल, वो सब क्या हो जाए, मिट्टी के पार्टिकल वगैरह, वो क्या हो जाए, सेडिमेंट हो जाए, वो क्या हो जाए, तली पे यहां पे क्या कर लें, बैठ जाएं। This is called as sedimentation. क्या बोला जाता है, सेडिमेंटेशन। तो first stage is sequential filtration. Filter करने के बाद जो आया आपने उसको यहां डाल दिया, इसको आप बोल रहे हैं सेडिमेंटेशन टैंक। और यहां पे क्या हो रहा है, दूसरा प्रोसेस सेडिमेंटेशन। तो प्राइमरी ट्रीटमेंट में ये दो स्टेजेज हो रही हैं, क्या, सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन और सेडिमेंटेशन। जो भी यहां पे कूड़ा कचरा था, जो भी यहां पे कूड़ा कचरा था वो क्या हो गया, यहां पे सरफेस पे बैठ जाता है ये, ये वेस्ट। और जो इसके अंदर तैरना, अभी जो पानी तैर रहा है उस पानी को आपने क्या कर दिया, आपने आगे भेज दिया, जिसे आप बोलते हो इफ्लुएंट, जो यहां पे तैर रहा है, इसको भेज दिया आपने आगे इस पाइप के हेल्प से। और अब ये आगे आके जा रहा है आपके दूसरे चैम्बर में। याद करो नाम बता रखा है मैंने। आपके दूसरे चैम्बर में क्या नाम है? एरिएशन चैम्बर में। प्राइमरी चैम्बर का काम खत्म हो चुका है, प्राइमरी चैम्बर का काम खत्म हो चुका है। तो देखो पहले प्राइमरी चैम्बर समझ लें। These treatment step basically involve physical removal of particle. इसके अंदर क्या हो रहा है? पार्टिकल का फिजिकल रिमूवल कैसे किया जा रहा है? थ्रू फिल्ट्रेशन, यही तो था पहला, एंड सेडिमेंटेशन दूसरा। क्लियर है? फिल्ट्रेशन एंड सेडिमेंटेशन मैंने इसको प्रॉपरली बता दिया था कि इसके यहां पे हो रहा है क्या? सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन। यही तो बात बताया था मैंने। सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन जो एक्चुअल फिल्ट्रेशन है, कई सीक्वेंस में किया जाता है, और दूसरा यहाँ पे क्या हो रहा है? प्लस सेडिमेंटेशन। ये दो चीजें आपकी क्या आती हैं आपके प्राइमरी ट्रीटमेंट के अंदर, ये दो पॉइंट कवर होता है, सेडिमेंटेशन एंड सिक्वेंशियल फिल्ट्रेशन। इसके बाद ये जा रहा है कहां पे? आगे। इसके बाद ये जो यहां पे जो इफ्लुएंट्स थे जो तैर रहे थे उनको हमने भेज दिया आगे। एक बार यहां देख, ये आ गया आगे यहां पे। This is aeration chamber, this is aeration chamber. इसे आप क्या बोलते हो? एरिएशन चैम्बर या एरिएशन टैंक। जहां पे आप दो चीजों का बहुत ध्यान रखते हो और ध्यान देना, यहां पे क्या किया, आप एरिएशन चैम्बर के अंदर आ गया। मैं इसको ऐसे दिखा देता हूं आपको क्लियर समझ में आए। आपने यहां पे क्या कर लिया? प्राइमरी ट्रीटमेंट कर लिया है ना। आपने क्या कर लिया? प्राइमरी ट्रीटमेंट कर लिया, जिसके अंदर आपने दो चीजें की। पहला फिल्ट्रेशन, फिल्ट्रेशन कर लिया, दूसरा आपने कर लिया सेडिमेंटेशन, सेडिमेंटेशन कर लिया। जब ये दोनों स्टेप हो गए तो यहां पे उस पानी के अंदर जो तैरने वाला, मतलब जो पानी था जिसे आप बोलते हैं इफ्लुएंट, वो पानी जो ऊपर ऊपर था उसे आपने भेज दिया कहां पे? यहां पे, जिसे आप बोल रहे हो चैम्बर नंबर टू, एरिएशन चैम्बर। देखेंगे बहुत ध्यान से। एंड एरिएशन चैम्बर के अंदर, एरिएशन नाम से समझ जाना है कि भैया इसके अंदर आपको सबसे ज्यादा जरूरी क्या है कि आपको हमेशा एयर रहना चाहिए, यस और नो। तो इसके अंदर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल क्या है? एयर का। इसलिए आप एयर कंप्रेसर लगाते हो, या कभी-कभी इसके अंदर आप ऐसे, आपने देखा होगा बहुत से डायग्राम्स में ऐसे जो है एजिटेटर सिस्टम लगाते हो। क्यों? क्योंकि बस इसके अंदर एयर प्रॉपरली जाती रहे, राइट। एजिटेटर सिस्टम लगा देते हो एयर के लिए, और एयर इसके अंदर बराबर आता रहे।
फायदा क्या होता है, जब इसके अंदर एयर आ रहा है और ये जो इफ्लुएंट्स आया है, आपने फ्लोटिंग डिब्रीज निकाल ली और जो पार्टिकुलेट नेचर वाले थे उनको निकाल लिए, अब इसके अंदर रह गए हैं वो वेस्ट जो वाटर के अंदर डिसॉल्व स्टेट में हैं, जो कैसे हैं, वाटर के अंदर डिसॉल्व स्टेट में, जो जनरली होते हैं क्या, ऑर्गेनिक वेस्ट। जो जनरली क्या होते हैं, जो डिसॉल्व स्टेट में हैं वो हैं, होते हैं ऑर्गेनिक वेस्ट, ऑर्गेनिक कंपाउंड वाले, वो इस पानी के अंदर रह गए। और ये एरिएशन चैम्बर में ही आप क्या करते हो, आप यहां पे यूज करते हो कुछ एरोबिक बैक्टीरियाज को। किसको यूज करते हो आप, यहां पे यूज करने वाले हो एरोबिक बैक्टीरियाज को। जरा देखेंगे, देखेंगे कहानी अभी क्लियर होगी आपके साथ फटाफट। आपने यहां पे लिया एरोबिक बैक्टीरियाज। एक बात बताओ, आपने बैक्टीरिया का यूज कर लिया क्या? आपने बैक्टीरिया का यूज कर लिया क्या? यानी यहां पे सेकेंडरी या बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट क्यों लिखा, समझ में आ गया? बिकॉज आपने बैक्टीरिया बायोलॉजिकल स्पीसीज यूज कर लिया इस ट्रीटमेंट में, that's why we call is biological treatment, right. अब ये जो एरोबिक बैक्टीरिया है, ये एरोबिक बैक्टीरिया इस ऑर्गेनिक वेस्ट के ऊपर खाना शुरू करते हैं। ये एरोबिक बैक्टीरिया क्या करते हैं, इस ऑर्गेनिक वेस्ट के ऊपर खाना शुरू करते हैं, इनसे न्यूट्रिशन लेना शुरू करते हैं और तेजी से बैक्टीरिया अपना नंबर बढ़ा रहे हैं क्योंकि फूड सप्लाई बहुत सफिशियंट है। ये खाना खा रहे हैं और नंबर बढ़ा रहे हैं, ये खाना खा रहे हैं नंबर बढ़ा रहे हैं, बैक्टीरिया का नंबर बढ़ता चला जाता है। और यहां पे आपको लिखा मिलेगा एक वर्ड, क्या लिखा है ये, फ्लॉक्स। क्या लिखा है यहां पे, फ्लॉक्स। क्यों? क्योंकि यहां पे जब नंबर बढ़ रहा था, यहां पे जो बैक्टीरिया का नंबर बढ़ रहा था, तो यहां पे ही पाए जाते हैं फंगल हाइफी। क्या पाए जाते हैं? फंगल हाइफी पाए जाते हैं। उन ये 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 क्या बोलते हैं, एरोबिक बैक्टीरिया जो है, ये जाके यहां पे ये हो गया फंगस हाइफी, और इस फंगस हाइफी के साथ ये एरोबिक बैक्टीरिया एसोसिएट हो जाते हैं, जिससे कि ऐसा एक मेश लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है। This is called as flocs. क्या कहलाता है ये? फ्लॉक्स। इसके अंदर क्या-क्या चीजें हैं? फ्लॉक्स के अंदर क्या-क्या चीजें हैं? इसके अंदर है बैक्टीरियाज और इसके अंदर है फंगस की हाइफी यानी फंगस। फंगस और बैक्टीरिया ने मिलकर क्या मिला दिया? फ्लॉक बना दिया। और ये एरोबिक बैक्टीरिया इस ऑर्गेनिक वेस्ट के ऊपर खाना खाता रहता है और खाना खा के इस ऑर्गेनिक वेस्ट को खत्म कर देता है। बस यहां पे क्या होता है कि बैक्टीरिया का नंबर बढ़ने की वजह से फ्लॉक्स लाइक स्ट्रक्चर बन गए, फ्लॉक्स बन गए, लेकिन इसके अंदर से ऑर्गेनिक वेस्ट तो खत्म हो गया, आपने पहले क्या किया था, जो तैरने वाली चीजें थी, फ्लोटिंग डिब्रीज थी, उनको रिमूव कर लिया, पार्टिकुलेट नेचर वाले चीजों को रिमूव कर लिया। सेकेंडरी ट्रीटमेंट में आपने क्या कर लिया, इसके अंदर जो ऑर्गेनिक वेस्ट था वो रिमूव कर लिया। अब आप सेकेंडरी टैंक से जाने वाले हैं टर्शरी टैंक के अंदर। कहां जाने वाले हैं? टर्शरी टैंक के अंदर। ये देखो, यहां आ जाओ, डायग्राम में दिखाता हूं। सेकेंडरी ट्रीटमेंट हो गया, आपने ये प्रॉपरली पढ़ लिया। यहां से सब कुछ करने के बाद आप कहां आ गए? टर्शरी टैंक के अंदर। यहां पे एक बड़ी बढ़िया सी कहानी है टर्शरी टैंक में, यहां पे बहुत बढ़िया सी कहानी है क्या कि जब ये आ रहे हो, एक बार डायग्रामेटिकली आपको एक टैंक तो दिखा दिया है मैंने, ये रहा आपका दूसरा tank, this is first tank, physical treatment कर रहे हैं, this is second tank, aeration tank. अब आप आ गए हैं तीसरे हिस्से में, यहां, राइट, थर्ड टैंक। इसके अंदर यहां पे क्या किया आपने, डाल दिया यहां से सब कुछ, यहां से आपने सब कुछ इसके अंदर ट्रांसफर कर दिया। और ये भी एक तरीके से क्या है, सेडिमेंटेशन, सेटलिंग टैंक। आपको नाम भी याद है, मैंने नाम भी बताया था बच्चों आपको, इसका नाम है ये रहा सेकेंडरी सेटलिंग टैंक। आप यहां पे भी क्या कर रहे हो, इसको सेडिमेंट होने के लिए छोड़ दे रहे हो। What is this? This is secondary, secondary settling tank. आपने इसके सेडिमेंटेशन के लिए यहां पे भी जो भी था यहां पे डाल के छोड़ दिया। छोड़ने के बाद क्या होगा, यहां पे भी जो फ्लॉक्स वगैरह हैं वो सब क्या हो जाते हैं, सरफेस पे इकट्ठा होके यहां पे भी ये स्लज लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं। यहां पे क्या, ये कचरा बन गया, क्या बन गया, ये कचरा, ये नीचे यहां पे, यहां पे क्या हो गया, कचरा बन गया। और वैसे ही कचरा यहां पे भी बना था, अगर आपको याद हो तो कुछ यहां पे सेडिमेंटेशन, कुछ यहां पे सेडिमेंटेशन, यस और नो। जो यहां पे बना था इस कचरे को आप बोलते हो प्राइमरी स्लज। क्या बोलते हो? Primary sludge. जो यहां पे बना है इसे, इसे आप बोलते हो activated sludge, right. Primary sludge और एक्टिवेटेड स्लज। यहां पे स्लज के अंदर एक्चुअली में है क्या, यहां से जो फ्लॉक्स गए थे वही फ्लॉक्स सेडिमेंट हो गए हैं। क्या हुआ है, वो जो फ्लॉक्स गए थे वही फ्लॉक्स सेडिमेंट हो गए हैं और ये फ्लॉक्स बना देते हैं क्या, एक्टिवेटेड स्लज। तो मैं लिख दूं यहां पे क्या है, फ्लॉक्स के अंदर, सॉरी स्लज के अंदर, एक्टिवेटेड स्लज के अंदर क्या है, फ्लॉक्स हैं।
और अब क्या करते हैं, इस फ्लॉक्स में से ही, इस फ्लॉक्स में से ही कुछ फ्लॉक्स निकाल के इनोकुलम, इनोकुलम के जैसे, जैसे आपने दही के अंदर यूज किया था, वैसे इन फ्लॉक्स में से सम पार्ट एज जैसे इनोक्यूलम, इनोक्यूलम के जैसे लिया जाता है और यहां से ले जाके वापस इसके अंदर डाल दिया। इनोकुलम के जैसे लेके कहां गए, वापस इसके अंदर डाल दें, और बाकी सब यहां से फिर से। ये रहा आपका एक्टिवेटेड स्लज, यहां पे, यहां पे, यहां पे, और यहां पे होगा आपका फोर्थ टैंक। यहां पे एक्चुअली में क्या होगा आपका फोर्थ टैंक, जो डायग्राम में बना नहीं है, मैं ही बना देता हूं। This is your fourth tank, जिसे आप क्या बोल रहे हो, एरोबिक स्लज डाइजेस्टर। यहां से जो आई हैं चीजें वो, और यहां से जो आई हैं चीजें वो, मतलब यहां से आ रहा है प्राइमरी स्लज, देखिए देखें, यहां से आ रहा है प्राइमरी स्लज यहां पे, और यहां से आ रहा है सेकेंडरी स्लज यहां पे, यानी यहां से ओवरऑल क्या आ गया है, स्लज आ गया है। यस और नो गाइस, यहां से दोनों टाइप का स्लज, प्राइमरी और सेकेंडरी, सब आ गया कहां पे, यहां। क्या क्या चीजें हैं इसके अंदर, यहां पे है प्राइमरी सेडिमेंट जो यहां से लिए गए थे, यहां से आए हैं एक्टिवेटेड स्लज, सेकेंडरी सेडिमेंट जो यहां से लिए गए हैं। यहां पे बैक्टीरियाज और एल्गी का क्लस्टर भी है। हम क्या करते हैं, यहां पे यूज कर लेते हैं। अब ये इंपॉर्टेंट है, चौथा वाला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सारे कलर तो यूटिलाइज कर लिए, किससे डिफरेंशिएट दिखाऊं, है ना, ये इंपॉर्टेंट है। देखो यहां पे अब यूज कर देते हैं आप एनएरोबिक बैक्टीरिया। याद करो चौथे चैम्बर का नाम क्या था, anaerobic sludge digester, anaerobic bacteria. क्यों? क्योंकि ये एनारोबिक बैक्टीरिया इनके ऊपर रिएक्ट करता है। यहाँ पे जो एरोबिक बैक्टीरिया है, जो थोड़ा बहुत यहाँ पे स्लज है, यहाँ पे स्लज है, इनके ऊपर रिएक्शन करके ये एनारोबिक बैक्टीरिया बनाता है। ध्यान से देखेंगे, C H four, C O two, H two S, H two, इन गैसेस का कॉम्बिनेशन क्या बनाता है, इन गैसेस का कॉम्बिनेशन। ध्यान से देखें, एंड these gases combination में इनसे बन जाता है गोबर गैस। इसी को क्या बोल देते हैं, गोबर गैस। जिसको क्या करोगे आप घर में, आप इससे फूड मेकिंग। आप घर में इससे क्या क्या कर सकते हो? आप घर में इससे खाना बना सकते हो, इससे और कर सकते हो, थोड़ा छोटा कर दे ताकि लिखना बने। इस गोबर गैस से क्या कर देंगे आप? घर में फूड बना सकते हैं, प्लस आप इससे लाइट जला सकते हैं, लैंप जला सकते हैं। ये दो काम, food making and light burning आप कर सकते हो। किससे? इस गोबर गैस से। और अभी पिक्चर खत्म नहीं हुई, यहां पे जो वेस्ट बचा है, यहां पे जो वेस्ट बचा है, अब इसे आप लेके जाइए क्रॉप फील्ड में, ये आपके लिए फर्टिलाइजर का काम कर रहा होगा। मतलब आपने किया क्या? आपने सीवेज ट्रीटमेंट करके पानी को साफ कर दिया, एक्टिवेटेड स्लज यहां डाल दिया, और जो अब पानी इसके अंदर फ्लो हो रहा था उस पानी के अंदर डिसइंफेक्टेंट क्या यूज कर लिया? अब डिसइंफेक्टेंट यूज करके इस पानी को आपने क्या किया, नदियों के अंदर डाल दिया। यहां पे आपने डिसइंफेक्टेंट, ताकि ये इंफेक्शन ना करे, वो यूज किया। जनरली आप यहाँ पे यूज करते हो के एम एन ओ फोर या क्लोरीन, ये यूज करके आपने इस पानी को यहाँ पे नदी के अंदर, है ना, किसी रिवर के अंदर ड्रॉप कर दिया। और अब ये पानी जो आपने भेजा है यहाँ से, ये ट्रीटेड वाटर है, ये अब लोगों के लिए इतना ज्यादा खतरनाक नहीं है। तो this was the all about the sewage treatment. I hope कि आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। किसी को कहीं पे कुछ भी डाउट है या पूरे इस पे देखो, ये एक साथ दिखाना अच्छा है, लेकिन थोड़ा सा ना ऐसे बहुत ज्यादा बोर्ड फिल भी हो जाता है, बट ठीक है, मैंने सब चीज अलग अलग भी सिखाया है, अलग अलग भी सिखाया है और एक साथ भी दिखाया है। स्टिल आपको कोई भी डाउट कहीं पे है तो आप प्लीज पूछ जरूर लेना, राइट। कमेंट सेक्शन में जाना और डाउट पूछ लेना, मैं देखूंगा, मैं बता दूंगा। <coughs> ये पूरा ट्रीटमेंट हमने कर लिया। इस ट्रीटमेंट के बीच में एक बहुत बढ़िया सा कॉन्सेप्ट आता है जिसे आप बोलते हो BOD, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और आपके board exam के लिए भी बहुत important. What is BOD? Biological oxygen demand होता क्या है? जब भी आप कहीं पे लेते हैं एक लीटर पानी, है ना, एक लीटर पानी, और उस एक लीटर पानी के अंदर है ऑर्गेनिक वेस्ट, जो ऑर्गेनिक वेस्ट है, इस ऑर्गेनिक वेस्ट के डिकम्पोजिशन के लिए जितना ऑक्सीजन चाहिए होता है, इसे मुझे क्या करना है? डिकम्पोज करना है। कैसे? बाय बैक्टीरिया। मैं इसको डिकम्पोज करना चाहता हूं, कैसे? बैक्टीरिया से। और बैक्टीरिया से डिकम्पोज करने के लिए जो रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है, जो रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है इस डिकम्पोजिशन में, that is called as BOD। उसे इस एक लीटर पानी के लिए बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड बोला जाएगा। समझिएगा जरा एक चीज को, बहुत छोटी सी लेकिन बहुत अच्छी चीज है, बहुत आराम से समझ में आ जाता है। ये लो, मैंने तीन बर्तन बनाए, मैंने क्या किया, तीन बर्तन बनाए, तीनों का वॉल्यूम मान लो एक जैसा है, बन गया बड़ा छोटा, ठीक है, इग्नोर करो, बट आप तो ये मान लो कि तीनों एक जैसे ही है, राइट, तीनों का साइज बराबर है और तीनों के अंदर एक एक लीटर पानी है। तीनों के अंदर पानी कितना है? एक एक लीटर पानी है तीनों में, one litre one litre one litre, right. अब एक लीटर पानी तीनों में है, एक के अंदर जो ऑर्गेनिक मटेरियल है, एक के अंदर जो ऑर्गेनिक मटेरियल है यहाँ पे, ये ऑर्गेनिक मटेरियल है 250 ग्राम, राइट। दूसरे के अंदर जो ऑर्गेनिक मटेरियल है यहाँ पे भी है, यहाँ पे है 500 ग्राम। तीसरे के अंदर भी ऑर्गेनिक मटेरियल है, यहाँ पे है 750 ग्राम। द क्वेश्चन इज, जीके का सवाल एक बार सोचना कि एक में 250, एक में 500, एक में 750, किसमें ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट ज्यादा होगी डिकम्पोज करने के लिए? <coughs> किसमें ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट ज्यादा होगी डिकम्पोज करने के लिए? फर्स्ट में, सेकेंड में, थर्ड में? भाई जहां पे ऑर्गेनिक वेस्ट ज्यादा है वहां पे ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट भी ज्यादा हो जाती है। कैसे? आपने नेचुरल इन्वायरमेंट में छोड़ा, आपने क्या किया, इन तीनों को नेचुरल इन्वायरमेंट में छोड़ा। ध्यान से सुनना, यहां पे बैक्टीरियाज आए, उनको 250 ग्राम का न्यूट्रिशन मिला, तो यहां पे जो बैक्टीरिया का नंबर बढ़ेगा वो उतना ही बढ़ेगा कि 250 ग्राम को खत्म कर दे। यहां पे 500 ग्राम, यहां पे बैक्टीरिया का नंबर जो बढ़ेगा वो उतना बढ़ेगा कि वो 750 को खत्म करने वाले। तो जितना ज्यादा बैक्टीरियाज होंगे, जितना ज्यादा वहां पे ऑर्गेनिक वेस्ट होगा, उतनी ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए होगी। यस और नो? तो एक लीटर में जो रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है, जिसे आप BOD बोल रहे हो, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड बोल रहे हो, वो डिपेंड करता है कि उस पानी के अंदर ऑर्गेनिक वेस्ट कितना है। यस और नो? तो मैं इसके बेसिस पे एक पॉइंट बता रहा हूं, जरा देखना आप रिलेट कर पा रहे हो क्या। Amount of organic waste.
Amount of organic waste is directly proportional to BOD. जितना ज्यादा वहां पे ऑर्गेनिक वेस्ट उतना ज्यादा ऑक्सीजन की डिमांड, यस और नो। और जितना ज्यादा ऑर्गेनिक वेस्ट मतलब वो पानी उतना गंदा है, that is proportional to polluted water, yes और नो। मतलब वहां पे पोल्यूशन क्या है उतना ज्यादा। भाई सीधी सी बात है, आप यहाँ पे ऑर्गेनिक वेस्ट की बात कर रहे हो और ऑर्गेनिक वेस्ट ज्यादा है तो पोल्यूशन भी ज्यादा होगा ही होगा, यस और नो। ये बॉक्स क्लियर है क्या? ये बॉक्स क्लियर है क्या बच्चों? बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। फाइव स्टार दिया है मैंने कि जितना वहां पे ऑर्गेनिक वेस्ट होगा वो उतना ही वहां पे BOD होगी, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड होगी, उतना ही वाटर क्या होगा, पॉल्यूटेड होगा। अब जरा सीवेज ट्रीटमेंट में दोबारा से आना फटाफट। यहां पे एरिएशन टैंक में आपने क्या किया था? एरिएशन टैंक में आपने क्या किया था? मैंने अलग से भी बना के दिखाया था। आपने यहां पे इन्वॉल्व किया था एरोबिक बैक्टीरियाज को। बैक्टीरियाज आने के वजह से यहां पे जो ऑर्गेनिक वेस्ट जो पहले ज्यादा था, मतलब ये ज्यादा पॉल्यूटेड था, यहां पे BOD हाई थी, लेकिन यहां पे इन एरोबिक बैक्टीरियाज ने उस BOD को यहां पे ऑर्गेनिक वेस्ट कम करते गए, कम करते गए, खाते गए, खाते गए, खाते गए, खाते गए। पहले हाई थी, बाद में BOD क्या हो गई, लो। ऐसा बोला जाता है कि एरिएशन चैम्बर में सेकेंडरी ट्रीटमेंट में एक्चुअली में आप क्या कर रहे होते हो, तो अगर आपको ऐसा स्टेटमेंट मिल जाए कि यहां पे एरिएशन चैम्बर में जो सेकेंड एरिएशन चैम्बर है यहां पे हम कर रहे होते हैं लो BOD ऑफ वाटर, तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? यहां पे आप क्या कर रहे होते हो, यहां पे जो वाटर है, जो फ्लुएंट है, उसका BOD कम कर रहे होते हो। यस, क्योंकि बैक्टीरियाज खाते जा रहे हैं, ऑर्गेनिक वेस्ट खत्म होते जा रहे हैं, और जितना ज्यादा, सॉरी, जितना कम ऑर्गेनिक वेस्ट उतना BOD कम, यस और नो। और BOD कम मतलब पॉल्यूशन भी कम, BOD ज्यादा मतलब पॉल्यूशन भी ज्यादा, यस और no. Amount of organic waste, अगर अमाउंट ऑर्गेनिक वेस्ट ज्यादा है तो BOD भी क्या है, ज्यादा है, यस और नो। वहां पे ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट भी क्या ज्यादा, और वो वाटर उतना क्या है, पॉल्यूटेड है, राइट। चलिए जरा नेक्स्ट बढ़ते हैं।
Microbes In sewage treatment, जो सीवेज ट्रीटमेंट में Microbes का यूज था वो तो हम लोगों ने पढ़ लिया। अब हमें बस ये पढ़ना है कि जो मिनिस्ट्री है, ministry of environment and forest ने इनिशिएट किया है दो प्लान, गंगा एक्शन प्लान और यमुना एक्शन प्लान, जो ये बोलते हैं कि भारत में ये दो बहुत ही रिलीजियस रिवर्स हैं और इनके ही किनारों पे हम बनाएंगे बहुत सारे एसटीपीज, क्योंकि ये बहुत लंबे क्षेत्र में फैले हैं और इनके अंदर जो पानी जाएगा वो हमेशा ट्रीटेड जाएगा। गवर्नमेंट ने इसके लिए इनिशिएशन ले रखा है। What next? Biogas, biogas production, production of biogas. Biogas कैसे बनाते हैं भैया? ये आप लोगों ने गांव में कुछ लोगों ने जरूर देखा होगा। बायोगैस को एक्चुअली में गोबर गैस प्लांट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आपने सुना होगा गोबर गैस, है ना, गोबर गैस। बायोगैस इज एक्चुअली क्या है? गोबर गैस। जो रूमिनेंट्स होती है, जो गाय भैंस चार चार पैर पे चलने वाली होती हैं, इनके अंदर the biogas is the mixture of gases, इसके अंदर गैसेस पाई जाती हैं जिसमें प्रीडोमिनेंटली क्या है? मीथेन। मैंने पहले ही कॉम्पोजिशन लिख दिया था, एक बार और लिख देता हूं। यहाँ पे मीथेन जो है सबसे ज्यादा है, कार्बन डाइऑक्साइड होती है, एच टू एस होता है, हाइड्रोजन। आपको कॉम्पोजिशन से कोई मतलब नहीं है, आप बस इतना सीख लो, बता सकते हैं बट जरूरी नहीं है आपके लिए। आप बस इतना सीख लो कि मीथेन क्या है सबसे ज्यादा, और यहाँ पे इन गैसेस के कॉम्बिनेशन है जो कैसे प्रोड्यूस होते हैं, माइक्रोबियल एक्टिविटी की वजह से प्रोड्यूस होते हैं, और इसी को आप यूज कर रहे हैं फ्यूल के जैसे। अब ये Microbes कहां से आ रहे हैं? तो जो चार पैर पे चलने वाले हैं, जिनको हम रूमिनेंट्स बोलते हैं, कैटल्स बोलते हैं, उनके पेट के अंदर एक एक्स्ट्रा पार्ट होता है रूमेन। रूमेन की वजह से इनको हम क्या बोलते हैं? रूमिनेंट। ये देखो स्टमक के अंदर, तो जब भी ये सेलुलोजिक, ये घास फूस या चारा खाते हैं, सेलुलोजिक फाइबर इनके पेट के अंदर जाता है, तो रूमिनेंट के अंदर उसके डाइजेशन के वजह से वहां पे ये गैसेस बनते हैं। और ये डाइजेस्ट कैसे होता है? यहाँ पे पाए जाते हैं एक स्पेसिफिक बैक्टीरिया, लिखा होगा कहीं, यस, मिथेनोजन बैक्टीरिया, राइट। मिथेनोजन इसीलिए बोल रहे हैं बिकॉज दीज आर मिथेनोजन, मतलब what? Methane producing, methane producing bacterias हैं, जो मेनली क्या कर रहे हैं? मीथेन का प्रोडक्शन कर रहे हैं। ये मीथेन बनता है और ये मीथेन आप घर के अंदर ऐसे एक टैंक बना के स्टोर कर सकते हो। आप क्या कर रहे हो, एक जगह से घर के अंदर 10 से 15 फीट का आप गड्ढा खोद देते हो, है ना, जमीन से, जमीन से क्या करते हो, 20 फीट का आप गड्ढा खोद देते हो, ये लो, पंद्रह से बीस फीट का गड्ढा खोद दिया। और गड्ढा खोद के इसके अंदर एक चैम्बर बनाते हो, जिस चैम्बर में आप एक जगह से बाहर से जो गाय का, भैंस का गोबर है वो गोबर और वाटर डाल देते हो। इनके गोबर के अंदर पहले से ही मिथेजेनिक बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं, जो मिक्सचर में यहाँ पे पानी के साथ मिलके यहाँ आ जाते हैं और यहाँ पे आके वो इसके अंदर प्रेजेंट सेलुलोज को डाइजेस्ट करके फिर से वही gases mainly C H four, C O two और एच टू एस निकाल रहे हैं। एच टू ये गैसेस निकल रही हैं, जो गैसेस यहाँ से निकलने के बाद इस टैंक के अंदर इकट्ठा होती रहती है, जो टैंक सीधे एक पाइप से जुड़ा है हमारे घर के अंदर। वो कहाँ आ रहा है? हमारे घर के अंदर। और यहाँ पे आ रही है गैस, जिसे हम लोग, ये काउ डंग से बना है इसलिए जनरली इसे हम क्या बोल देते हैं, गोबर गैस। और इससे हम यूज कर रहे हैं घर के अंदर लाइटनिंग के लिए, है ना, लैंप्स वगैरह जलाने के लिए, या आप इसको यूज कर सकते हैं कुकिंग के लिए, फूड मेकिंग के लिए, बर्नर के साथ जोड़ के। ये आपके एनसीईआरटी में दिया गया डायग्राम है। ये डायग्राम मैंने थोड़ा और अच्छे से, एक डायग्राम आपको दिख जाए इसके लिए बना रखा था कि कैसे कैसे यहाँ पे होते हैं। बाकी चीज़ें सेम है। यहाँ पे भी गैस को, सॉरी गैस स्टोरेज टैंक हो गया ये, यहाँ से आप मिक्स करेंगे बाहर से, वो सब कुछ यहाँ से होते हुए अंदर आएगा, अंदर आके यहाँ पे मिथोजेनिक प्रॉपर्टी होगी, यहाँ से गैसेस प्रोड्यूस होंगी जो इसके अंदर जाएंगी, जो एक्स्ट्रा बनेगा वो इधर आएगा, जिसे आप यहाँ से निकाल लेते हो, ओवरफ्लो जो होके निकला है, और इसे आप यूज़ कर लेते हो फर्टिलाइज़र। आप खेतों में इसे भी क्या कर लेते हो, फर्टिलाइज़र की तरह। यहाँ पे भी देखो जो एक्स्ट्रा निकलेगा, जो इसके अंदर हो गया है, वो आप लेके यूज़ कर सकते हो, निकाल लेते हैं लोग इसको और फर्टिलाइज़र के तरह खेतों में, क्रॉप फील्ड्स में क्या कर लेते हैं, यूज़ कर लेते हैं। तो this was all about the gobar gas. इसमें भी एनसीईआरटी में दो बहुत बढ़िया सी बातें लिखी है, एक तो Indian government research institute A I I A R I और एक Khadi Gram village industry K V I C. ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, आपसे पूछा गया है। ये दोनों इंडस्ट्री क्या करती हैं, आपकी हेल्प करती हैं इस गोबर गैस को, गोबर गैस का सिस्टम को आपको फॉलो करने के लिए बोलते हैं, क्योंकि इससे आपके जो एनर्जी सोर्सेज है वो नेचुरल रिसोर्सेज पे डिपेंडेंट रहेंगे। Right, what next, microbes in biocontrol agent. Microbes in biocontrol agent. अब आप ये समझिए कि अब आपको Microbes को यूज करना है किसी दूसरे को रोकने के लिए, है ना मजेदार बात। आप अपने खेतों के अंदर अगर इसको यूज करके आप पेस्ट को कंट्रोल कर ले, आप डिजीज को कंट्रोल कर ले, आपके लिए इससे बढ़िया बात क्या हो सकती है कि Microbes अब आपके लिए रक्षक का काम करेंगे, आपके फूड के, आपके क्रॉप के प्रोटेक्टर का काम करेंगे बहुत बढ़िया तरीके से। जरा देखो, biocontrol refers to biological method for controlling plant disease and pest.
राइट। सपोज करो ये एक प्लांट है, है ना, ये एक प्लांट है। इस प्लांट को जो सबसे ज्यादा खतरा है, इस प्लांट को जो सबसे ज्यादा खतरा होता है वो बस दो चीजों से है, है ना। प्लांट को खतरा किससे? दो चीजों से। पहला, प्लांट को कोई डिजीज ना हो जाए, मतलब पैथोजेंस का अटैक ना हो, पहला तो खतरा ये है। दूसरा, इसके ऊपर जो पेस्ट्स हैं, जो जनरली क्या होते हैं, इंसेक्ट्स, इन इंसेक्ट्स का अटैक ना हो। प्लांट को ये दो खतरे हैं, और अगर हम इन दो खतरों को Microbes के हेल्प से टैकल कर ले कितना आसान हो जाएगा, और ये कितना बेनिफिशियल भी होगा ये भी सीखेंगे। क्यों? क्योंकि आप पेस्ट को हटाना है। आप समझिए, आपके प्लांट के ऊपर बहुत सारे Microbes या बहुत सारे दूसरे ऑर्गेनिज्म भी पाए जाते हैं जो आपके प्लांट को नुकसान नहीं कर रहे, बल्कि उल्टा आपके प्लांट के, आपके क्रॉप के अच्छे प्रोडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं और वो आपको हेल्प कर रहे हैं। लेकिन आपको पता नहीं होता, आप इन पेस्ट को भगाने के लिए, जिनको आपको भगाना है, आप पेस्टिसाइड लेके आते हो, प्लांट के ऊपर स्प्रे कर देते हो, जिससे कि ये वाले इंसेक्ट, ये वाले पेस्ट तो गए ही, वो पेस्ट भी चले जाते हैं जो आपके लिए बेनिफिशियल हैं, जो आपकी मदद कर रहे थे, वो भी चले जाते हैं। आप जरा पढ़ेंगे, बहुत बढ़िया सी लाइन एनसीईआरटी ने समझाया है। In agriculture there is method of controlling pest that relies on natural predation rather than introduce chemical. Biocontrol agent क्या है? खेती के अंदर एक ऐसा तरीका, कहना एग्रीकल्चर के अंदर एक ऐसा मेथड जहां पे आप पेस्ट को कंट्रोल तो कर रहे हो, लेकिन आप पेस्ट को कंट्रोल कर रहे हो विदाउट Introduction ऑफ केमिकल्स। क्यों? अ की बिलीफ, क्योंकि ऐसा माना जाता है ऑर्गेनिक फार्मर के लिए दैट बायोडाइवर्सिटी फर्दर हेल्थ। ये बहुत बढ़िया सी बात है जो आप आगे जाके इकोलॉजी में पढ़ने भी वाले हो कि जिस इकोसिस्टम में your crop is an ecosystem, man made ecosystem, जिस इकोसिस्टम में बायोडाइवर्सिटी ज्यादा होती है, नंबर ऑफ स्पीसीज ज्यादा होती है, वो इकोलॉजिकल सिस्टम ज्यादा स्टेबल होता है, right. The more variety of landscape has the more sustainable it. वो बोल रहा है कि किसी एक इकोसिस्टम में अगर वैरायटी बहुत ज्यादा है तो वो बहुत ज्यादा सस्टेनेबल है, वो ज्यादा स्टेबल है। और आप क्या कर रहे हो, आप जब यूज कर रहे हो किसका, केमिकल फर्टिलाइजर का, तो आप वो बायोडाइवर्सिटी तो मार रहे हो जिसको आपको एक्चुअल मारना है, आपने उनको भी मार डाला जिन्होंने आपको मारना नहीं था, जो आपके लिए हेल्पफुल थी, जो आपकी मदद कर रही थी। ये देखो, organic farmer hold the view that eradication of the creature that are often described as pest is not only possible.
But also undesirable for without them beneficial predatory and parasite insect which depend upon the food for host would not be able to survive. Thus the use of biocontrol. इसलिए आप बायो कंट्रोल का यूज करके क्या कर सकते हो, आप केमिकल और पेस्टिसाइड का जो यूज है उसको घटा सकते हो, क्योंकि इससे सिर्फ वही इरेडिकेट होंगे जिसे आप एग्जैक्टली और एक्चुअली हटाना चाहते हो, जो आपके लिए एग्जैक्टली पेस्ट है। बाकी दूसरे स्पीसीज जो उस प्लांट के ऊपर हैं और आपके लिए पेस्ट नहीं है, आपके प्लांट को नुकसान नहीं कर रहे हैं, उल्टा आपको मदद कर रहे हैं किसी चीज को बनाने में, आप उनको नहीं हटाओगे। जैसे अब आपके एनसीईआरटी में कुछ एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, फटाफट फटाफट कवर कर लेते हैं। आपने इस, इस वाले इंसेक्ट को देखा होगा, सबने देखा होगा, ऐसा छोटा सा होता है रेड कलर का, उस पर ब्लैक ब्लैक स्पॉट होता है। आपकी एनसीईआरटी लिखती है beetles with red and black marking, है ना, इसको बोलते हो आप लेडी बर्ड। इसे क्या बोलते हो? लेडी बर्ड इंसेक्ट। ये इंसेक्ट जिन पेड़ों पे रहता है, इन पेड़ों के ऊपर जो एफिड्स होते हैं उन एफिड्स को खाता है, और ये एफिड्स आपके प्लांट को नुकसान कर रहे हैं, ये बीटल्स नहीं, ये एफिड्स, तो ये एफिड्स को खा रहा है, तो आपका प्लांट एफिड्स से तो प्रोटेक्टेड हो गया। वैसे ही जो दूसरे, आप इसको भी देखे होंगे, है ना, हेलीकॉप्टर की तरह उड़ता रहता है, इसको हम लोग बोलते हैं dragon fly. What is this? This is dragon fly. गांव में बच्चों ने बहुत पकड़ पकड़ के खेला होगा इससे। ये ड्रैगन फ्लाई क्या करता है? ये मॉस्किटो को खाता है, यानी ये मच्छर का नंबर कम कर रहा है, तो ये आपके लिए डिजीज पैदा करने वाले वेक्टर्स को हटा रहा है, तो ये आपके लिए क्या हुआ? बेनिफिशियल हुआ। नेट, ये दोनों नाम बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना है। बीटी ना, बायोटेक में आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है, बीटी जीन यूज करके आपने बटरफ्लाई के कैटरपिलर्स को रोक दिया अपने प्लांट की पत्तियों को खाने से, बिकॉज ये जो कैटरपिलर लार्वा होता है मधुमक्खी, मधुमक्खी बोलने सॉरी, बटरफ्लाई का, ये आपके लीव्स को खाता है, वो फीड अपॉन योर लीफ, और इससे पत्तियां खत्म होती है तो फोटोसिंथेटिक प्रॉपर्टी कम होगी, फोटोसिंथेटिक प्रॉपर्टी कम होगी तो यील्ड ओवरऑल क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। लेकिन अगर आपने वहां पे बीटी जीन यूज कर लिया, बैसिलस थुरिंजिएंसिस यूज कर लिया, तो ये कैटरपिलर उसके लीफ के ऊपर फीड नहीं करते और प्लांट का प्रोडक्शन बढ़ जाता है। और ट्राइकोडर्मा एक फ्री लिविंग फंगाई है, ये क्या है? फंगस है जो सेवरल प्लांट पैथोजन से प्लांट को प्रोटेक्ट करता है। एक्चुअली में क्या होता है, ये पाया जाता है रूट के साथ एसोसिएट, ये किसी प्लांट की रूट है। आप लोगों को पता है ना, ट्राइकोडर्मा जो फंगस है, फंगस हमेशा हाइफी के फॉर्म में होते हैं, तो ये क्या करते हैं, रूट के चारों तरफ अपने हाइफी ऐसे फैला देते हैं, राइट। ये मैंने जो ग्रीन कलर का बनाया है, दिस इज फंगल हाइफी।
This is fungal hyphae, ये फंगल हाइफी है। और जो येलो कलर का आपको दिख रहा है यहाँ पे, दिस इज प्लांट रूट। ये क्या है? ये प्लांट का रूट है। यहां पे जब भी कोई पैथोजन आता है, ये लो आया पैथोजन, ये लो आया पैथोजन। जब भी कोई प्लांट का रूट पे पैथोजेनिक एक्टिविटी करने आता है, यहां से, यहां से जमीन के अंदर से कोई भी पैथोजन आना चाहता है तो वो रूट तक ये पहुंचने ही नहीं देता। ये फंगल हाइफी ही उस पैथोजन को क्या कर लेता है, रोक लेता है। दैट इज ट्राइकोडर्मा, ये फ्री लिविंग फंजाई है जो प्लांट पैथोजन से प्लांट की रूट को प्रोटेक्ट कर रहा है। व्हाट नेक्स्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए, आपके खेती के लिए, क्रॉप फील्ड के लिए। एक और यहाँ पे दिया गया है एग्जाम्पल Microbes का, बैक्यूलोवायरस का, जो एक्चुअली में जीनस न्यूक्लियोपॉलीहाइड्रोवायरस का मेंबर है। ये न्यूक्लियोपॉलीहाइड्रस का मेंबर होने की वजह से इसके साथ एक बहुत अच्छी चीज है कि ये होता है नैरो स्केल। ये क्या होता है? ये होता है narrow spectrum insecticidal. What is the meaning of narrow spectrum? मतलब इसको जिसको मारने के लिए आपको यूज करना है वह बस उसी को मारेगा। नैरो स्पेक्ट्रम का मतलब कुछ स्पेसिफिक रेंज के ही पैथोजन को मारेगा। प्लांट के ऊपर दूसरे जो बायोडाइवर्सिटी होगी, जो दूसरे स्पीसीज होंगे, उनको कोई नुकसान नहीं करेगा। इसीलिए आईपीएम के अंदर, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट के अंदर इसके जैसे स्पीसीज को यूज किया जाता है, because baculovirus is narrow spectrum. Very important. एक तो नैरो स्पेक्ट्रम किस जीनस से बिलोंग करता है, ये दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है और कहां पे यूज किया जाता है। बैक्यूलोवायरस एक्चुअली में आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और मुझे जो वाइब्स आ रही हैं, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि ये वाली स्लाइड से क्वेश्चन आपको एक नंबर या दो नंबर का हंड्रेड परसेंट मिलने वाला है बैक्यूलोवायरस के ऊपर। What next, microbes are biofertilizer. Microbes का अब, अब तक आपने पेस्ट कंट्रोल कर लिया, हाउस होल्ड में यूज कर लिया, इंडस्ट्रीज में यूज कर लिया, अब आप Microbes को यूज कर रहे हो एज ए बायो फर्टिलाइजर। आप केमिकल फर्टिलाइजर नहीं यूज कर रहे हो, Microbes के हेल्प से फूड का प्रोडक्शन बढ़ा रहे हो और बायो फर्टिलाइजेशन में हेल्प करते हैं बैक्टीरियाज, फंजाई एंड साइनोबैक्टीरियाज। बहुत सारे बैक्टीरियाज हैं, कुछ फंगस और कुछ साइनोबैक्टीरिया, ये हेल्प करते हैं आपकी क्या करने में, फर्टिलाइजेशन को बढ़ाने में, प्लांट के अंदर फर्टिलाइजर, सॉरी फर्टिलाइजेशन को बढ़ाने में बोले, फर्टिलाइजर के इफेक्ट को बढ़ाने में और आपकी टेंडेंसी घटाने में कि आप केमिकल फर्टिलाइजर के ऊपर डिपेंडेंसी दिखाओ। यहां पे देखो क्या, यहां पे लेग्यूमिनस प्लांट का एग्जांपल दे रखा है। लेग्यूमिनस प्लांट जानते हैं ना, जिनके रूट पे रूट नोड्यूल्स पाए जाते हैं और इनके लेग्यूमिनस प्लांट के साथ सिम्बियोटिक एसोसिएशन में क्या होते हैं, राइजोबियम।
राइजोबियम जो करते क्या है, ये bacteria fix atmospheric nitrogen into organic form, जो प्लांट कैसे यूज कर रहा है, न्यूट्रिएंट्स के फ्रंट। बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्चुअली में जो प्लांट्स है, जो एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर में 78% नाइट्रोजन जो है वो गैस के फॉर्म में है। आपने पढ़ा है ना, गैस के फॉर्म में। नाइट्रोजन की जो कमी जमीन के अंदर, सॉइल के अंदर हमेशा नाइट्रोजन डिफिशियंसी होती है मोस्ट ऑफ द कंडीशन, और बिना नाइट्रोजन के प्लांट का सर्वाइवल नहीं हो सकता, क्योंकि इसी से बनना है नाइट्रोजन से ही क्या, अमाइनो एसिड, और अमाइनो एसिड से ही बनना है प्रोटीन, और इसी प्रोटीन से प्लांट का बॉडी स्ट्रक्चर बनना है। तो एटमॉस्फेयर में है और सॉइल में चाहिए, तो जरूरी हो जाता है जमीन के अंदर नाइट्रोजन के कंसंट्रेशन को बढ़ाना। तो आप क्या करते हो, बाजार से जो खरीद के ले आते हो वहां पे भी आप ले आते हो जिसमें एन पी के इसका कंसंट्रेशन ज्यादा होता है। तो ये तो आपने वो लिया जो केमिकल फर्टिलाइजर लिया, यस और नो, जो आप मार्केट से खरीद के ले आए। लेकिन यहां पे हम क्या कर रहे हैं, यहां पे हमने प्लांट के साथ देखा कि उसके रूट में सिम्बियोटिकली ही राइजोबियम है, जो क्या कर रहा है, जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को, जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को कन्वर्ट कर दिया किसमें, नाइट्रेट में और नाइट्राइट में, और ये प्लांट के यूज में आ जाते हैं ऐसा, राइट। और दूसरे कुछ बैक्टीरिया भी हैं जो फ्री लिविंग है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें से कौन ऐसा है जो कहां गया, कहां गया, सिम्बियोटिक, ये रहा, जो सिम्बियोटिक एसोसिएशन में है दैट इज राइजोबियम, और फ्री लिविंग है एजोस्पाइरिलम और एजोबैक्टर। एजो वाले जो हैं ये फ्री लिविंग हैं और राइजोबियम कैसा है, सिम्बियोटिक एसोसिएशन कर रहा है, और वे ओवरऑल सॉइल के अंदर, जमीन के अंदर नाइट्रोजन का कंसंट्रेशन इंक्रीज करने में हेल्प कर रहे हैं, राइट। फंगाई, अब फंगस के बारे में, वो बैक्टीरिया की बात हो गई, फंगस, फंगस में भी प्लांट्स के साथ जो फंगस है वो बनाता है mycorrhizal association, that is also symbiotic association. Fungus क्या प्लांट के साथ माइकोराइजा एसोसिएशन, सिम्बियोटिक एसोसिएशन बना के पाए जाते हैं, और ये भी नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करते हैं। इंपॉर्टेंट सवाल ये है कि कौन से जीनस का fungus, the many members of genus Glomus, किस किस से, ग्लोमस, ये इंपॉर्टेंट है। Many member of genus Glomus mark make mycorrhiza, ये प्लांट के साथ माइकोराइजल एसोसिएशन बनाते हैं। अब फंजाई के कुछ और एग्जाम्पल।
साइनोबैक्टीरियाज के होने चाहिए एक्चुअली पे। साइनोबैक्टीरियाज के कुछ और एग्जाम्पल, साइनोबैक्टीरिया जनरली क्या है, ऑटोट्रॉपिक है, ये पाया जाता है हर जगह, ठीक है। ये भी क्या करता है, ये रहा, आपको इससे मतलब है कि बहुत सारे साइनोबैक्टीरिया क्या कर सकते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन करके ये भी सॉइल के अंदर कंसंट्रेशन नाइट्रोजन का बढ़ा सकते हैं। नॉस्टॉक, एनाबेना एंड ऑसिलेटोरिया, ये एग्जाम्पल हो गए। पैडी फील्ड्स के अंदर साइनोबैक्टीरिया इंपॉर्टेंट बायोफर्टिलाइजर का काम करते हैं। कहां पे? पैडी फील्ड्स के अंदर। इसके अलावा जो ब्लू ग्रीन एल्गी है ये भी, ये सॉइल को फर्टिलिटी बढ़ाने में ये भी क्या करते हैं, मदद करते हैं पैडी फील्ड में, और बहुत सारे नाइट्रोजन फिक्सेशन में भी हेल्प कर रहे हैं। दीज वेर द ये cyanobacteria as bioreactor. Thank you so much and all the best. I hope कि आपको सब चीजें बहुत आसानी से बहुत अच्छे से समझ में आ गई है। कोई भी डाउट होता है प्लीज कमेंट जरूर करें, मैं सारे कमेंट पढ़ने वाला हूं, है ना। और कोई भी डाउट नहीं छोड़ना है। ये चैप्टर जैसे खत्म हो एनसीईआरटी रीड करो, एनसीईआरटी रीड करो, क्योंकि आपके जो आर्टिकल्स है वो एनसीईआरटी के हिसाब से ही बना रखे हैं मैंने। तो आप चाहो तो पर आर्टिकल वीडियो पॉज करो, एनसीईआरटी पढ़ो, वीडियो पॉज करो, एनसीईआरटी पढ़ो, एक एक लाइन, एक एक वर्ड, आई एम कॉन्फिडेंट कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है। तो आई होप कि आप लोग अपना रिस्पॉन्स जरूर बताएंगे अपने वीडियो के कमेंट सेक्शन में, और कोई डाउट हो तो डेफिनेटली पूछो, आई विल रिप्लाई 100%। एंड अच्छे से अच्छे तैयारी करके एग्जाम में बैठो, फोड़ के आना है, यस, फोड़ के आना है। All the best.